बहुत दुख में था उस गाने को लिखते समय। और मैं बताऊंगा कि छठ chhathi maiyya bulaye लिखने के बाद अभी तक मैं छठ घाट पे नहीं गया हूँ।
गाना लिखते समय जो आपने शायद इमेजिन किया था, गाना बनने के बाद उससे ज़्यादा नहीं लगा आपको, या फिर ऐसा नहीं लगा कि मेड फॉर ईच अदर था ये तो?
जी। और विशाल भाई और मेरा जो साथ है ये हंड्रेड परसेंट बहुत ही ज़्यादा आशीषित है और इसको हमेशा भगवान ने आशीषित किया है। ये ना उनके हाथ में है ना मेरे हाथ में है। raj shekhar भैया भी थे वहाँ, raj shekhar भैया, तो वो तो मेरे मतलब मेरी जान है, <laughs> वो हम सबकी जान है, मतलब वो अद्भुत इंसान है, वो कमाल है, आप तो जानते हो, सब जानता है उनको।
अच्छा, अच्छा, उनका क्या क्या नहीं यस, कमाल के, कमाल है। तो क्या Kaushal Kishore एक डिवोशनल राइटर है?
<laughs> मुझे लगता है कि मैं एक लेखक हूँ जो हर गीत को डिवोशन के साथ लिखता है।
तो साथ के बारे में क्योंकि if you have talked about, tell us about your relationship status.
अरे
ये है Jaano Junction.
Welcome to Jaano Junction सबसे पहले।
धन्यवाद।
और uh, कैसा महसूस कर रहे हैं अभी यहाँ बैठ के?
बहुत पॉजिटिव महसूस कर रहा हूँ मैं। अ, जो एनर्जी है यहाँ पे, जो कलर्स हैं और तीन चार पांच लड़के जो बहुत ही उत्साह और उमंग से भरे हुए हैं, अ, मुझे ये देख के बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं Apoorw के साथ बैठा हुआ हूँ।
हम्म, हम्म। मुझे दुगनी तिगुनी खुशी हो रही है। और ये जो हमने शुरुआत की है इसके पीछे जो कुछ भी लगा है इसके पीछे मतलब बहुत सच्चे लोग और बहुत जब सच्ची मेहनत एक साथ जब जुट जाता है सब कुछ सच्चा, तो जो बाहर निकलता है वो बहुत ही खूबसूरत निकलता है।
करेक्ट।
और ये आपका हर गाना जो है इस एक चीज़ का एग्जाम्पल है, because every song that you have written reflects the truth.
हाँ, चूँकि मैंने सच के बारे में एक चीज़ ढूंढी है
Hmm
कि सच जो है वो अच्छे और बुरे से ऊपर है, तो सच को आप जज नहीं कर सकते।
hmm
सच सच है, वो अच्छा या बुरा नहीं है। तो सच्चाई जो है वो हमेशा कारगर है, हमेशा प्रभावी है, और अगर कोई चीज़ सत्य है तो उससे बेहतर क्या हो सकती है।
अच्छा, ये Kaushal Kishore,
हम्म।
इसका क्या मतलब है?
Kaushal Kishore, Kaushal Kishore का मतलब क्या है? Kaushal Kishore मेरे लिए जो Kaushal Kishore का मतलब है, जो मेरा नाम है, लेकिन मेरे से अलग इसकी पहचान है एक कौशल और किशोर की। दरअसल कौशल मेरे नानी माँ का नाम है
अच्छा,
और किशोर जो है वो मेरे पिताजी का नाम है, और इन दोनों को जोड़ा है जिन्होंने, वो मेरे नाना जी हैं, छोटे नाना जी मेरे, जो कि अब इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन मेरे अंदर तो हैं।
हम्म।
तो कौशल और किशोर को उन्होंने जोड़ा और एक नाम बना जो कि मेरा नाम बना। और मुझे इन दोनों लोगों से इस पूरे संसार में सर्वाधिक प्यार है। और ऐसा नहीं कि नाम के बाद मुझे प्यार हुआ है, पापा से और नानी माँ से मुझे बहुत प्यार है। उसके बाद माँ आती है मेरे लिए, बहुत खास है माँ मेरी, लेकिन नानी माँ का स्थान अलग है, माँ की माँ है तो उनसे ज़्यादा पूजनीय कौन हो सकता है। और फिर पिताजी हैं, तो वो नाम जो जुड़ा वो मुझे बाद में पता चला कि वो कितना इम्पोर्टेंट है मेरे लिए। वो मुझे बहुत शक्ति देता है। मुझे लगता है कि ये नाम जो है, ये नाम हमेशा चमकना चाहिए, इसलिए नहीं कि ये मेरा नाम है, मेरा नाम तो है ही नहीं, ये तो उन लोगों का नाम है जो मुझे मिला है। और एक जिम्मेदारी महसूस होती है कि इस नाम को हमेशा प्राउड के साथ लोग ले, सम्मान के साथ ले और रिस्पेक्ट मिले, ताकि ये उनको रिस्पेक्ट जाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है मेरे लिए।
और बिल्कुल वैसे ही मतलब चमक भी रहा है, छठी मैया के साथ चमक रहा है, राम जी के साथ जुड़ गया, महादेव के साथ जुड़ गया। तो आ, नानी का घर और एक होता है दादी का घर।
हाँ,
तो अमूमन ऐसा होता है कि हम ज़्यादा वक्त जो है वो अपने घर पे बिताते हैं जो दादी का घर होता है।
हाँ। हाँ,
नानी कैसे आती हैं सीन में, थोड़ा एक्सप्लेन।
मेरा मेरा जन्म नानी माँ के घर पे हुआ है, उन्हीं की गोद में मैं पला बड़ा हूँ और आज भी मैं अपने आप को वहीं पाता हूँ।
हाँ। हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि मैं उन्हीं की गोद में हूँ।
कहाँ कहाँ पे है नानी जी का?
कांटी, कांटी मुजफ्फरपुर के पास, bihar में जहाँ हम अभी हैं patna में, मुजफ्फरपुर के पास एक जगह है कांटी, थर्मल पावर बहुत फेमस है वहाँ का।
कांटी कहाँ पे पड़ता है? हम्म। हम्म हम्म।
तो वहीं से है ननिहाल जो है मेरा कांटी में है और वहीं जन्म हुआ मेरा।
हाँ। हम्म।
और मुझे बचपन से ही मतलब नानी माँ से बहुत ज़्यादा लगाव रहा है। मैं माँ की गोद में जाता ही नहीं था, नानी माँ की गोद में रहता था। तो वो प्रेम जो है उसकी जो शुरुआत जो हुई है वो उन्हीं से हुई है मेरे जीवन में।
तो थोड़ा सा पहले चलते हैं, आ, कांटी को थोड़ा सा फिर से जीते हैं। तो बताइए कांटी के बारे में।
करेक्ट। कांटी मेरे जीवन में बहुत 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 ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि वहाँ पे मुझे जो प्रेम देखने को मिला परिवार में
हम्म।
वो नॉर्मली दिखता नहीं है।
जैसे कि मतलब
जैसे कि आपस में बहुत प्रेम, बहुत ज़्यादा प्रेम, बहुत अनुशासन। चाय नहीं पीना है, बच्चों को चाय नहीं पीना चाहिए, नुकसान करता है, बाहर नहीं निकलना है इस तरीके से, सम्मान करना है बड़ों का। मेरे नाना जी का बहुत बड़ा योगदान है, मेरे छोटे नाना जी का मेरी लाइफ में, क्योंकि अनुशासन उन्हीं के हाथ में था वो उस घर में, और उनसे हम लोगों ने सीखा कि कैसे लाइफ में आ, कैसे बढ़ना है, कैसे लोगों को लोगों को कैसे रिस्पेक्ट देना है, कैसे कहाँ पे चुप रहना है, कहाँ पे बोलना है, जो बेसिक जो एक इंसान जब बन रहा होता है, एक बच्चा जब बोलने से नहीं, डांटने से नहीं, जब वो देख देख के सीख रहा होता है, तो वो मेरे ननिहाल में बहुत भरा हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं यहाँ से ननिहाल ही जाने वाला हूँ, तो मैं <laughs> बड़ा खुश हूँ।
अरे यहाँ से डायरेक्ट कांटी।
हाँ, यहाँ से कांटी ही जाने वाला हूँ।
कितना समय लग जाता है अराउंड जाने में?
सवा घंटा लगेगा, पहले तो दो घंटे लगते थे <laughs> जब सड़कें बहुत ख़राब थी, लेकिन अब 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 मुजफ्फरपुर नहीं, इवन इवन हाईवे बहुत अच्छी है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन घंटा सवा घंटा लगेगा, डेढ़ घंटा लगेगा और मैं कांटी पहुंचूंगा।
अच्छा। अब तो बहुत मुजफ्फरपुर तक की सड़कें काफ़ी कमाल हो गई। हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत दिनों बाद जा रहा हूँ और किसी को बताया नहीं है मैंने अभी तक।
सरप्राइज़।
<laughs> सरप्राइज मैं अक्सर करता हूँ, मैं नानी माँ के पास कांटी पहुँच जाता हूँ, फिर फ़ोन करता हूँ उनको, वो बात करती रहेंगी, फिर मैं उनके अचानक उनके सामने चला जाता हूँ, तो वो जो उनके चेहरे पे मुस्कान आती है वो मेरे लिए बहुत कीमती, बहुत कीमती।
हाँ। हाँ।
तो ये
कुछ एक दुख का चाइल्ड मेमोरीज अगर आप हम हमसे अभी साझा कर पाए, मतलब जो आपको याद है बचपन के बारे में, जो कहीं ना कहीं आप उस इनोसेंस को अभी तक आपके दिल में कैद करके कहीं ना कहीं आप अपने गाने में, अपने क्रिएशंस में उसको अभी भी डाल देते हैं। जैसे अभी छोड़ूंगा ना आपका आया Arijit Singh सर के साथ, तो उनके साथ ये गाना किया आपने, जो बचपन दोस्ती कभी यूज़ होता है वो सारी वो सारी फीलिंग्स जो है अंदर वो यूज़ होती है गाने में अभी भी होती है।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट। मैं बताऊंगा कि आप अगर गाने की बात कर रहे हैं तो मुझे याद आ रहा है कि chhathi maiyya bulaye जो गाना है वो वहीं का गाना है, वो उसी आंगन का गाना है, वही उन्हीं लोगों के बीच का गाना है। जब हम बात करेंगे उसके बारे में तो अच्छे से विस्तृत बात करेंगे।
हम्म।
लेकिन अगर मैं मैं कुछ भी, मैं जो भी हूँ उसमें बहुत बड़ा योगदान है मेरे ननिहाल का, बहुत बड़ा योगदान।
बिल्कुल बिल्कुल। उस एक लाइन को सुन के अभी सोच के दिमाग में जब आप कह रहे थे कि अंगना में दीदी संग मौसी पर्व के ठेकुआ बनाए, उस एक लाइन को सोच के, सुन के भी नहीं, गा के भी नहीं, सिर्फ दिमाग में सोच के बिना बोले,
हाँ हाँ, आप सोचिए मेरा ननिहाल कितना खूबसूरत होगा।
तो ये रोंगटे खड़े हो जाते हैं, धड़कनें तेज हो जाती हैं, आंख में आंसू आ, आ जाते हैं अपने आप।
आंसू आता है, आंसू आता है उसके कई कारण हैं।
so, हाँ, कई कारण ऑफ कोर्स, राइट।
आंसू आंसू आने के कारण का कारण यह है कि वो वो गाना मैंने बहुत दुख में लिखा है।
अच्छा,
मैं बहुत बहुत दुख में था उस गाने को लिखते समय। और मैं बताऊंगा कि छठ chhathi maiyya bulaye लिखने के बाद अभी तक मैं छठ घाट पे नहीं गया हूँ।
क्यों क्यों दुख में क्यों थे?
दुख में था इसलिए कि छठ पूजा के कुछ दिन पहले जब मैं गाना लिख रहा था, जब मैंने गाना वो लिखा तो मैं अपने नाना जी के काम जिसको बोलते हैं, जो अंतिम क्रिया जो होती है, उसके लिए घर गया था।
अच्छा,
वो नहीं रहे हमारे बीच, शरीर उनका नहीं रहा, वो तो अभी भी है, बात हो रही है।
क्या बात, बिल्कुल।
तो आ, मैं कांटी गया था जब ये हो गया, इतनी बड़ी दुर्घटना हो गई। और दरअसल वो मुंबई आए थे अपने लास्ट टाइम में डॉक्टर से मिलने, डॉक्टर से दिखाने के लिए, और मुझे ऐसा लगता है कि शायद मुझसे मिलने आए थे क्योंकि उस स्टेज में उनको नहीं आना चाहिए था। डॉक्टर भी बोल रहे थे कि क्यों आए हैं आप, लेकिन वो आए थे, शायद मेरा बर्थडे था जब वो आए थे, और वो मुझे बहुत बोलते थे कि मैं आऊँगा, मैं आऊँगा। और उसके बाद जब वो वापस आए और घर भी नहीं पहुँच पाए, सफ़र में ही भगवान ने उनको अपने पास बुला लिया, लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं है। तो मैं घर गया, घर से जब मैं वापस आ रहा था तो उस उस माहौल के बाद मैं वापस आ रहा था तो मैं वो गीत लिख रहा था। तो सबके अपने कारण हो सकते हैं आंसू आने के उस गीत के, लेकिन मेरे मेरा जो जो सच्ची वजह है, जो ट्रुथ है उस गाने का, वो ये है कि नाना जी नहीं रहे थे और मैं गाना लिख रहा था।
हम्म।
छठ पूजा से हमारा संबंध बहुत था, मैं हमेशा छठ छठ पूजा पे कांटी जाता था ननिहाल, और उनकी और मेरी बहुत बातचीत होती थी, क्योंकि वो अपने दुकान की बात बताते थे, इतना सेल हुआ, ये हुआ, वो हुआ।
दुकान थी उनकी?
हाँ, कपड़े की दुकान अभी भी अभी भी है, मामा जी करते हैं सब कुछ मैनेज, लेकिन नाना जी से बातचीत होती थी, तो वो उस कारण से मैं घाट पे नहीं जाता हूँ, मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगा, मुझे लगता है।
किस चीज़ की? अच्छा। अच्छा।
माँ बोलती रहती है कि आ जाओ आ जाओ, नानी माँ भी बोलती हैं, लेकिन मैं नहीं जा पाता हूँ, हिम्मत नहीं हो रही है मेरी, मैं उस छठ घाट को उनके बिना इमेजिन नहीं कर पाता हूँ।
और लोग आज छठ घाट को इस गीत के बिना इमेजिन नहीं कर।
<laughs> ये तो कृपा है उन लोगों की और भगवान की कृपा है, लेकिन उस गीत में नाना जी का दर्द है, इसलिए वो आंसू आना ही है, कोई रास्ता नहीं है। जी।
और क्या मतलब कमाल कर दिया Vishal Mishra ने उसमें।
हाँ
मतलब Vishal Mishra जी ने जो क्रिएट किया है, the music that he has created for the song, गाना लिखते समय जो आपने शायद इमेजिन किया था, गाना बनने के बाद उससे ज़्यादा नहीं लगा आपको, या फिर ऐसा नहीं लगा कि मेड फॉर ईच अदर था ये तो?
जी, जी, और विशाल भाई और मेरा जो साथ है ये हंड्रेड परसेंट बहुत ही ज़्यादा आशीषित है, और इसको हमेशा भगवान ने आशीषित किया है। ये ना उनके हाथ में है ना मेरे हाथ में, लेकिन ये भगवान ने चुना है, मुझे ऐसा लगता है। और उन पे जितनी ब्लेसिंग है, मुझ पे भी थोड़ी सी ब्लेसिंग है। और जब वो जुड़ा और जब वो एक साथ हम बैठ के सुन रहे थे गाना chhathi maiyya bulaye, सब रो रहे थे। raj shekhar भैया भी थे वहाँ पे, raj shekhar भैया, तब वो तो मेरे मतलब मेरी जान है <laughs> वो हम सब जा रहा है मतलब अद्भुत इंसान है, वो कमाल है, आप तो जानते हो, सब जानता है उनको।
अच्छा, अच्छा। उनका क्या क्या नहीं <laughs> यस कमाल के कमाल है कमाल बिल्कुल बिल्कुल।
और वो भी थे, उनके भी आँख में जब मैंने उनकी आंखों में आंसू देखा तो मैं समझ गया कि ये कुछ और है, क्योंकि भैया को जितनी समझ है bihar की और जितनी समझ है छठ पूजा की, और उसके बाद उनके आंख में मैं मैं बोला कि ये कुछ जादू होने वाला है, ऐसा शायद लग रहा है मुझे, और वही हुआ।
हम्म। हम्म।
विशाल भाई ने जो अंतरा बनाया है उसका, क्योंकि उसमें जो फोक भी है bihar का, लेकिन जो अंतरा उन्होंने बनाया है, क्या कोई कह सकता है कि वो वो किसी इंसान ने बनाया?
हम्म। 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 हम्म।
मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है कि ये ईश्वर की कृपा है जो उनसे ऐसा बनवा लिया उन्होंने। वो लगता नहीं है कि वो दोनों फोक और जो उन्होंने क्रिएट किया वो अलग नहीं लगता है, वो लगता है कि दोनों एक इंसान ने बनाया है, दोनों एक सोल है।
राइट बिल्कुल।
तो जादू हो गया।
खास करके वो जो आ, अचानक से एक रेज आता है राइज आता है गाने में और उनकी आवाज़ छोटी छोटी चीज़ें।
और उनकी आवाज़ आए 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 उनकी आवाज़ उसमें गौरव वासवानी भैया का भी बहुत बड़ा योगदान है। मतलब योगदान तो सभी का है, म्यूजिशियन जितने लोग भी थे उसमें सभी लोगों ने कमाल कमाल किया।
तो शहनाई जब बजना शुरू होता है कान में हर वक्त मतलब वही फील।
आ हा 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 तो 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 एक तो सबका योगदान था। एक विजन था मेरे पास बहुत दिनों से कि छठ पूजा के गाने जो भी मैं सुनता हूँ सब बड़े बड़े अच्छे गाने हैं।
हम्म। हम्म।
मैं मतलब हम लोग के लिए छठ पूजा के गाने का मतलब क्या है ये बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं म्यूजिकली ना मुझे लगता था कि वो रिचनेस नहीं है, टू बी वेरी फ्रैंक।
हम्म। हम्म।
ऐसा लगता है कि ज़्यादातर म्यूजिक जो है वो कंप्यूटर से बनाया गया है, प्रोग्राम किया गया है, लेकिन जब ह्यूमन टच आता है उसमें, जैसे विशाल भाई और गौरव भैया का जो एक कॉम्बो है जो ram aayein ayodhya में भी है, जिस पे हम बाद में बात करेंगे, तो वो बड़ा ही एक दैविक लगा मुझे, और सभी का बहुत योगदान है, बहुत योगदान है।
राइट राइट बिल्कुल।
और मेरा तो जैसे सपना ही पूरा हो गया, क्योंकि इकलौता मैं bihar का हूँ उस पूरी टीम में, और सबने मुझ पर फेथ किया कि कौशल बोल रहा है चलो मानते हैं, खासकर विशाल भाई ने, वो तो हमेशा करते हैं, लेकिन जिस तरीके से फेथ हुआ और सभी चीज़ें जुड़ गईं, लगा नहीं कि अलग अलग इंसान है, लगा कि सब ने एक होके, जिसमें विशाल भाई का अपरंपार योगदान है, और वो हो गया।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
मयूर हसीजा, मैं नाम लेना चाहूँगा, भैया हैं हम लोग के क्लिक रिकॉर्ड के हेड हैं, ऑनर है, तो उनका भी बहुत योगदान है।
अच्छा।
उन्होंने भी जो भी फाइनेंस थी उनको उन्होंने कभी रोका नहीं कि ये मत करिए या वो, तो रोकते भी नहीं है, लेकिन उनका योगदान है, उनकी भी बात होनी चाहिए। तो वो सब मिल के उसमें जो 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 तीन चार लड़कियां थीं जिन्होंने बैकिंग की है, साथ में गाया है, आ, दिव्य है, सब कुछ दिव्य है।
बैकिंग वोकल्स या कोरस। यस यस तो अच्छा लगता है ना, मतलब जब बिना किसी हिंड्रेंस के, किसी रेजिस्टेंस के कोई काम होता चला जाता है, फिर पूर्ण हो जाता है।
हाँ, बहुत अच्छा लगता है। लगता है कि सकारात्मकता जो है वो आपको प्रोटेक्ट कर रही है और एक रिजल्ट पे लेके आ रही है, तो बहुत पॉजिटिव महसूस होता है, बहुत अच्छा महसूस होता है।
राइट।
और जिस तरीके से मुझे पहले दिन से पता था, आप अगर आ, मेरे पोस्ट पे जाएंगे तो जब पहले साल जब रिलीज हुआ था तो चार हज़ार रील थे उस पर।
हम्म। हम्म।
तो मेरे पोस्ट पे भी है, आप जाके देखेंगे तो उस पर लिखा हुआ है कि मुझे व्यू की चिंता नहीं है, मुझे पता है क्या होने वाला है।
हम्म।
क्योंकि मैं bihar को जानता हूँ ना, मैं ही bihari हूँ, मैं क्यों नहीं जानूंगा, मुझे पता है क्या असर होने वाला है।
हम्म।
तो वो असर हो रहा है। इस साल सर्वाधिक लोगों ने देखा, अगले साल और देखेंगे। आज जब हम देख रहे हैं तो वो नौ नौ मिलियन पे है, वो सौ मिलियन भी होगा, उसको कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि उसमें bihar है, bihar का प्यार है और छठी मैया का आशीर्वाद है।
बिल्कुल होगा, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
जी।
तो पहली बार आ, लिखने की शुरू लिखने की शुरुआत के बारे में बताइए, कब लिखना शुरू किया? आ, या लगा कि यार शब्द लिख देने चाहिए जो दिमाग में आ रहा है, ये कब महसूस हुआ आपको?
मैं मैं बहुत छोटा था, बहुत ज़्यादा छोटा था मैं, छः छः सात साल का था मैं, तब से मैं तुकबंदियाँ कर रहा हूँ।
अच्छा। हम्म।
और हाँ हाँ बहुत याद है भाई मुझे,
कुछ याद है छः सात साल? कहाँ से कहाँ लिखते थे मतलब बैठ के ऐसे ही घर पे टहलते दौड़ते फिरते?
कुछ भी नहीं भूला हूँ। नहीं मुझे क्या हुआ, अटेंशन मिलने लगा ना लिखने से, तो मुझे लगा ये तो सही काम है, इज्जत मिल रही है लड़के को।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
अभी तक तो चल रहा था कि यार ये लाओ वो उठा के लाओ, ऐसे करो वैसे करो, जो घर में चलता है, लेकिन यहाँ तो एक अलग इज्जत मिल रही।
नहीं। <laughs>
पापा मेरे लिखते हैं भी, बोल सकता हूँ मैं, अभी भी लिखते हैं थोड़ा बहुत, लेकिन उस समय बहुत लिखते थे।
अच्छा, कहीं ना कहीं से इंस्पिरेशन वहां से।
वो सुनाते थे हम लोग को बैठा के, तो बड़ा अच्छा लगता था मुझे, लेकिन समझ नहीं आती थी।
हाँ। हाँ। हम्म।
थोड़े गंभीर राइटर थे वो,
हम्म।
गरीबों पे लिख रहे हैं, मजदूरों पे लिख रहे हैं।
डायरी है उनकी अभी भी?
उनकी डायरी है, उनकी डायरी है, उनकी उनकी पंक्तियाँ याद है मुझे,
डायरीज हैं? अच्छा,
उनकी पंक्तियाँ भी याद है मुझे।
कुछ दो तीन आ, या कुछ चार पांच लाइंस अगर हो जाए।
हाँ कुछ याद आ रहा है मुझे कि इतने दिन कमाए बचने न पाए, बिन खाए रातों में सो जाए, इनकी आंसू है पुकार, मत ठुकराना मेरे यार। तो
वाह, क्या बात है।
तो ये याद है मुझे, मतलब नाम है आ, मेरे पिताजी का नाम है किशोर कुमार, तो वो किशोर मैं हूँ, और जो कामनी कौशल है उनका कौशल मैं हूँ।
आपके पिताजी का क्या नाम था? है मतलब, सॉरी। अरे वाह। हाँ, कामनी कौशल आपके नानी जी।
तो ये है जोरी, कमाल की बात है।
जी। हम्म।
लेकिन <laughs>
किशोर कुमार क्या लिखते थे?
किशोर कुमार क्या लिखते हैं?
लिखते हैं। और अ, अम, जो आपने लिखा था छः सात साल की उम्र में, वो आपको याद है अभी?
हाँ याद है, बहुत।
क्या?
मैं तुकबंदी करता था, जैसे हाँ। आपको यहाँ पता होगा जब यहाँ बहुत फेमस था यहाँ पे कि नेता में लालू का और समोसे में आलू का बड़ा ही महत्व है, इस तरह की एक छोटी छोटी तुकबंदियाँ चलती थी लालू यादव जी के बारे में, बड़े फेमस नेता हैं हम लोग कह रहे हैं।
हाँ।
तो इस पे मैं जोड़ता था। मेरी दीदी हैं, उनका नाम किरण है, तो मैं बोलता था कि जंगल में हिरन का और दीदी में किरण का, आप समझ रहे हो? <laughs> बस बेसिक में था मैं, लेकिन वो ट्रेनिंग थी, आ, सीख रहा था, बहुत सारी चीजें जोड़ता था।
हाँ।
तो मेरे दादाजी ना मुझे एक रुपया निकाल के देते थे, मैं सुनाता था उनको तो वो एक रुपया निकालते थे, सिक्का, हाँ दादाजी दे देते थे मुझे।
हाँ। अच्छा। दादाजी,
उनका नाम रामचंद्र प्रसाद चौधरी था, बड़े बहुत खूबसूरत इंसान।
दादाजी के बारे में क्या याद है आपको?
दादाजी मेरे बड़ा लकी रहा हूँ मैं, सब कमाल के लोग मिले मुझे।
और ये कहाँ था आपका घर? आपका घर कहाँ हुआ?
ढाका ढाका ढाका, पूर्वी चंपारण, मोतिहारी मोतिहारी के पास।
ढाका हुआ, मोतिहारी के पास। ये ढाका हुआ।
तो बहुत ही अच्छे, बहुत ही बहुत ही जिसको बोलते हैं ना कि सुधा बोलते हैं,
हम्म।
कोमल, काइंड, छल प्रपंच नहीं था उनके अंदर। तो उनसे वो सीखा मैंने। तो बहुत बहुत प्यार करते थे। तो वो एक रुपये निकाल के देते थे।
हाँ।
तो वो बड़ा मोटिवेशन था मेरे लिए कि दादा इसे एक रुपये मिलता है, कुछ तो ज़रूर।
और उस एक रुपए में क्या होता था?
उस एक रुपए का आइसक्रीम आता था, मस्त मस्त कुल्फी एक हम लोग क्या गांव में बेचता था, बहुत टेस्टी।
आइसक्रीम एक रुपए का आ जाता था। अच्छा।
मैंने वैसी कुल्फी कहीं नहीं खाई है भाई। वो वो जो वो जो हाँ वो जो वो डालते थे ना, बर्फ का एक होता था जिसमें निकाल निकाल के देते थे एक रुपए का पचास पैसे का।
कुल्फी ज़्यादा प्रेफर करते थे आप? हम्म हम्म
तो एक रुपए वाला बड़ा टेस्टी था, पचास पैसे वाला उतना टेस्टी था नहीं।
हम्म
तो बड़ा मजा आता था वो खाने में। तो मैं लिखता था और लिख लिख के सुनाता था।
हम्म।
फिर मैं एक दिन सीरियस राइटिंग पे आ गया,
अचानक से कब हुआ ये? उससे पहले एक सवाल है मेरा, उससे पहले एक सवाल है।
सिक्स क्लास में। हाँ।
आपने आज स्कूल आज हम गए थे, इतने सारे बच्चों से मुलाकात हुई आपकी, आपने वहाँ पे एक लाइन कही थी कि हमारे गांव में जो डेयरी मिल्क मिलता था उसको डेयरी मिल्क नहीं, उसको कुछ और कहते थे, स्पेलिंग्स में जैसे बिस्लेरी का बसलेरी,
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ मतलब हाँ मतलब उस समय डायरी मिल्क मिलती थी।
डायरी मिल्क। <laughs> थोड़ी ज़रूरत भी थी आपको उसकी।
<laughs> और lyricist का मतलब मतलब बहुत, मुझे नहीं लगता है कि दस में से एक आदमी को भी पता होगा कि lyricist क्या है।
<laughs> डायरी। हाँ क्या है
<laughs> मैंने बोला मुझे lyricist बनना है।
आपने कहा ही है ढाका में।
<laughs> मैंने जब lyricist कहा कि मुझे बनना है, उस समय मुझे lyricist लिखने भी नहीं आता था।
आपकी उम्र क्या थी उस वक्त, याद है आपको?
मैं सिक्स क्लास में था, मुझे इतना याद है।
उस समय आपने कह दिया था कि मुझे lyricist बनना है।
हाँ, मुझे lyricist बनना है।
आपको कहाँ से सुनाई पड़ा ये शब्द?
पेपर पढ़ता था, पापा पढ़ते थे या कोई बता दिया कि गीत लिखने वाले को lyricist बोलते हैं, ऐसा कुछ हुआ तो पता था।
हाँ। अच्छा, बता दिया था किसी ने। हम्म। हम्म।
अरे क्या बनना है ये तो पता ही चल जाएगा कहीं ना कहीं से।
तो आपने सिक्स क्लास में भी कह दिया।
लेकिन सिक्स क्लास में मैंने एक सीरियस सीरियस राइटिंग करना शुरू कर दिया था। एक मेरी दीदी हैं, उनकी डायरी थी,
हम्म।
उस डायरी में लिखा हुआ था आज भी,
आज भी?
आज भी वर्ड लिखा हुआ था।
अच्छा।
तो मैंने वो डायरी खोली, मतलब पर्सनल डायरी नहीं थी, जिस पे कुछ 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 रफ भी लिखा हुआ था।
हम्म। हम्म।
तो उस पर एक जगह लिखा हुआ था आज भी। तो मैं बोला ये बड़ा मुझे मोटिवेट कर रहा था।
हाँ।
तो मैंने लिखा कि ए कश्ती तू मत डूब किनारा आज भी है,
वाह,
ए विश्वास तू मत टूट सहारा आज भी है, जरा गौर से देख है मिट जाने वाले तेरे बिना गुजारा आज भी है।
अरे वाह,
ये सुसाइड पे लिखा था, दो हज़ार ईयर नहीं याद है, मैं सिक्स क्लास में था। और इसके साथ मैंने चार और चीज़ें लिखी थी। और मैंने जाके पापा को सुनाया, पापा बोले कि पापा दंग रह गए थे। फिर उन्होंने कहा कि बड़े पापा को सुनाओ।
हम्म।
तो मेरे बड़े पापा, ओ क्या इंसान, क्या इंसान, मतलब हमारे जीवन के सूरज थे वो।
हम्म।
क्या चेहरा, क्या रूप, क्या आदा, खूबसूरत इंसान। मतलब वो नहीं है संजोग से इस दुनिया में, 2008 में वो इस दुनिया से चले गए, लेकिन वैसे ही वो मेरे साथ रहते हैं। मैं
क्या करते थे वो?
आ, दिल जीतते थे, प्यार करते थे सबसे, मुझसे ही बहुत प्यार करते थे। लोग चेहरा देख के सबको लगता था कि मैं उन्हीं का बेटा हूँ, एकदम गोलू मोलू, मतलब बहुत ही ऑब्वियसली उनका बेटा ही हूँ मैं। और उनको सुनाया मैंने तो बोले, वो बहुत प्राउडली देखे मुझे। वो मुझे बचपन में उससे पहले तक बोलते थे कि मेरा बेटा कलेक्टर बनेगा तो मैं कलेक्टर का बाप बन जाऊंगा। आप समझ रहे हैं इमोशन? मैं उससे पहले बोलता था कि मुझे कलेक्टर बनना है, जैसे bihar में सबका रहता है कि कलेक्टर कलेक्टर। तो उसके बाद वो बोलने लगे कि मेरा बेटा राइटर बनेगा तो मैं राइटर का बाप बन जाऊँ। इमोशनल बात है मेरे लिए बहुत। फिर मैं बॉम्बे गया, मेरी लास्ट टाइम उनसे होली के दिन बात हुई थी। मैं जुहू बीच पे था और मार्च में मेरी बात हुई उनसे, लास्ट टाइम बात हुई। मैं उनसे लास्ट बार चार जनवरी को मिला था और मैं जुहू बीच पे था, उनका फ़ोन आया। मैंने बोला बड़े पापा, मैं बड़का पापा बोलता हूँ उनको, सच बोलते हैं, बड़े पापा नहीं बोलता था, बड़का पापा बोलता।
हम्म। हम्म ज़्यादा अपनापन है, अपने अपने अपनी श, अपने शब्द हैं।
तो हाँ, बड़का पापा। तो मैंने उस दिन भी बोला उनको कि मैं राइटर बनूंगा बड़े पापा।
वहाँ जुहू से।
हाँ, तो बोले कि तुम राइटर बनोगे, मैं राइटर का बाप बन जाऊंगा। उसके बाद मैंने बात नहीं हो पाई उनसे। और फिर तो ये फिर मुझे एक दिन एहसास हुआ कि ये लोग कहीं जाते नहीं हैं। याद तो है, अभी तो बात हो रही है, अभी तो मैंने अंदर ही है। तो खैर ये सिलसिला है। फिर गीत लिखता गया, सुनाता गया। मैं गीत लिखता था और सब लोग बहुत एंजॉय करते थे। फिर अगर कोई नहीं सुन रहा है ठीक से तो मुझे बुरा लगता था। वो एक राइटर को होता है शायद, कोई ये इग्नोर कर रहा है तो मैं नहीं सुनाऊंगा, अरे वो नहीं सुन रहा है तो मैं क्यों, मतलब ऐसा होते गया होते गया होते गया होते गया। फिर आज मैं आपके सामने बैठा हूँ और हमारे पास बात करने के लिए बहुत गाने हैं।
हम्म। तो थोड़ा मुंबई आ जाते हैं।
हाँ बिल्कुल।
आ, कांटी और मोतिहारी से आ, निकल के वहाँ की गलियों में खेलना, वहाँ से सीखना, अपने परिवार के साथ रहना और फिर आ, हर एक पागल इंसान की तरह सपने देखना और लग जाना उन सपनों पे कि यार करना है।
हम्म। हम्म।
जैसे जुहू से अपने बड़े पापा को फ़ोन करके बोलना कि मैं राइटर बनूंगा।
हम्म।
गलियों में, मोतिहारी के गलियों में और उन गांव में रहने वाला लड़का
हम्म।
जब मुंबई में समंदर किनारे खड़े होके समंदर की ओर देख रहा होता है अकेले, सिर्फ उसके सपने हैं उसके साथ, यादें हैं, तो क्या चल रहा होता है मन में उस वक्त के बारे में थोड़ा बताओ।
बहुत बार, बहुत बार, बहुत बार हुआ ऐसा। हाँ। इंसान खुद को ढूंढ रहा होता है, कौन हूं मैं, क्या कर रहा हूं इस विशाल समंदर के सामने, पीछे भीड़ है, बॉम्बे जैसा शहर है, कोई नहीं है अपना, अपने रास्ते ढूंढ रहा होता है किसी समंदर में रास्ता बनाना है। एक समंदर जो सामने है, एक समंदर जो ये दुनिया है, जिसमें ज़्यादा लोग डूब जाते हैं समंदर से। तो मैं डूबूंगा, मैं उभरूंगा, घर बनेगा या बेघर रहूंगा, क्या होगा? ये सवाल जो कौंधता है अंदर आपके, गूंजता है। फिर एक सूरज दिखता है उसी समंदर के ऊपर, जो विशाल अंतरिक्ष को रोशनी दे रहा है। फिर लगता है कि ये सूरज अंदर भी तो है, जिसको आप रोशनी कह लीजिए, नूर कह लीजिए, भगवान कह लीजिए, आत्मविश्वास कह लीजिए, कुदरत कह लीजिए, जो धड़क रहा है अंदर। तो दिल की धड़कन के पास सारे जवाब हैं। क्या आप सुन सकते हैं उनको? अगर सुन सकते हैं तो जवाब आपके अंदर है, नहीं तो फिर वो गुम हो जाएगा, वो कभी सुनाई नहीं देगा आपको। तो सुना, सुनाई दिया, हार तो नहीं मानूंगा, ये तो तय बात। और मेरी जर्नी भी शुरू हुई है और मैं आज भी यही सोचता हूं कि हार तो नहीं मानूंगा, लिखता रहूंगा। आज दस लोग प्यार करते हैं, कल सौ लोग प्यार करेंगे। मैं हमेशा अपने पोस्ट में लिखता हूं कि आपके दिल में मुझे और जगह चाहिए। मेरा घर ही वही है, मेरा वही घर है, दिल लोगों का, मैं वहीं रहना चाहता हूं।
आपका आपका कौशल।
मुझे घर नहीं बनाना है मिट्टी का। कभी ख्वाब नहीं आया कि मैं घर खरीद लूं, चाहिए भी नहीं, दिलों में रहना है। जैसे मैं Apoorw के दिल में
रह रहे हैं आप, बिल्कुल, हम सबके दिल में
<laughs> बिल्कुल मुझे वहां जगह चाहिए।
बिल्कुल। ये जब अ, सवाल आते हैं, कौंधते हैं, तो अ, इनसे टैकल कर पाना, how did you like see the sun above the ocean, कैसे सूरज देख पाए आप? क्योंकि बहुत लोग तो उसी सवाल में खो जाते हैं, जैसे समंदर में डूबने की बात है यहाँ।
आंखें आंखें खोलनी होती है सूरज को देखने के लिए, सूरज तो है ही,
हम्म। हम्म।
कान खोलना पड़ता है दिल को सुनने के लिए, दिल तो है ही, आवाज तो है ही।
हम्म।
हम में प्रॉब्लम है, दुनिया में कोई प्रॉब्लम नहीं है और दुनिया में कोई समाधान भी नहीं है। हम में ही समाधान है। जिसने हमें बनाया है, जब हम अपने आप को नहीं जानते थे तब भी वो हमारी धड़कन बना रहा था,
हम्म।
वो हमारे मांस को बना रहा था, हमारे हृदय को बना रहा था, धमनियाँ बना रहा था, खून बना रहा था। उस पर भरोसा है? अगर उसने बनाया है तो कुछ सोचा होगा।
वाह।
तो हमारे पास क्या काम है? हमारे पास काम यह है कि हम सच के साथ चलें, हम किसी का बुरा ना करें जितना हो सकता है। गलतियां हो सकती हैं, लेकिन गलतियों से सीखेंगे और अच्छा करेंगे। लोगों के लिए बुरा नहीं सोचेंगे, सोच भी नहीं लाएंगे बुरी। सबके लिए अच्छी बातें सोचेंगे, सबके लिए हृदय से कामना करेंगे कि सबका अच्छा हो, तो हमारा भी अच्छा होगा। हमारा क्यों नहीं अच्छा होगा?
मुंबई में हुआ द फर्स्ट पीपल जिन्होंने सोचा कि कौशल के साथ अच्छा हो, ये बड़ा अच्छा दिखता है, इसमें कुछ है।
सबका योगदान है भाई। जो भी हूँ, एक सीढ़ी चढ़ पाया हूँ, हजारों सीढ़ियाँ हैं, लेकिन जो भी हूँ उसमें सभी लोग का योगदान है।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन मुझ पर सबसे अधिक भरोसा Vishal Mishra ने जी ने किया, भाई ने।
क्या इंसिडेंट रहा मिलने का, थोड़ा अगर आप बता पाए? How did you both met for the first?
सब जादुई है यार, कैसे बताऊं मैं, मैजिकल है, पूरी लाइफ मैजिकल है, सबकी लाइफ मैजिकल होती है।
हाँ, हमारे यहाँ बैठना आपने कुछ देर पहले जो समझाया था वो भी मैजिकल ही था।
हम लोग <laughs>
कल नहीं बैठे, आज बैठ गए, कल वहाँ म्यूज़िक कर रहे थे, गाना बनने वाला था, नहीं बन पाया, फिर मिले, फिर आए और जाने, आज स्कूल गए, फिर अभी फिर फिलहाल यहाँ पे बैठे हैं। तो वही जानना चाह रहा हूँ कि
एक होटल है फूड इन, <laughs> वहां हम लोग मिले।
हाँ, ये ध्यान से सुनना, ये बहुत ज़्यादा मतलब कमाल, because आप जहाँ Kaushal Kishore को पाएंगे वहाँ साथ में Vishal Mishra भी मिलेंगे आपको। ये हर गाने आपको एक मतलब जीता जागता एग्जाम्पल है। तो please, this is one of the most interesting part of this whole podcast. So yeah
मैं एक शो लिखता था, भारत की शान सीजन टू, में से कुछ एपिसोड्स मैंने लिखे थे, मतलब बहुत सारे लिखे थे।
या हम्म हम्म हाँ
तो उसमें आकाश ओझा जो है एक हमारे मित्र हैं, हम सबके मित्र हैं वो, और बड़े ही कमाल के इंसान हैं।
हम्म
तो उनसे बहुत अच्छा परिचय ऑब्वियसली था।
हम्म
एक दिन मैं एक रेस्टोरेंट में गया, फूड इन लोखंड वाला में ही है, मैं अक्सर जाता था, सही होटल <laughs> तो वहाँ मुझे ये दोनों दिखे <laughs> एक साथ, और <laughs> मतलब ठीक है, बजट फ्रेंडली।
अच्छा, सही होटल पे हंस क्यों दिया था? अच्छा, बजट बजट फ्रेंडली।
हाँ, तो हम लोग वहाँ पे मिले और देखा कि अरे आकाश भाई के साथ एक और सुंदर सा एक लड़का बैठा है, अच्छा प्यारा सा।
हाँ
तो मैंने बोला कि मेरे से छोटे हैं वो एक साल, विशाल भाई।
अच्छा, हम्म
तो उन्होंने बात कराई और परिचय हुआ। फिर मैंने बोला कि साथ बैठते हैं भाई, फिर हम साथ बैठे, मस्त हम लोग खाना खाए।
हम्म
और परिचय हुआ उसी में।
क्या खा रहे थे खाना?
आ, याद है मुझे। <laughs> तंदूरी रोटी पनीर चिली और दाल फ्राई।
हाँ। हाँ।
उसी
तंदूरी रोटी, पनीर चिल्ली और दाल फ्राई फ़ूड इन होटल में मुंबई में। Vishal Mishra, Kaushal Kishore और आकाश ओझा जी।
आकाश हो जा।
ओके।
हाँ तो हम हम तीनों बैठे थे और मैंने पूछा कि भाई क्या करते हैं?
राइट।
तो भाई गाना गाते हैं और गाना बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है एक गाना बना दीजिए। <laughs> उसी तरह क्योंकि मैं एक हाँ मैंने मैं मैं एक मेरा एक गाना था जो पास हो गया था लिरिकली और बजट बहुत कम था उस गाने का।
आपने ओके।
तो बड़ा तो कोई बड़ा कोई आर्टिस्ट तो उस समय नहीं मिलता। अमाउंट में नहीं बताऊंगा बहुत ही कम है। उस गाना में करने में उनका उन्होंने अपने पॉकेट से भी पैसे लग गए होंगे उनके।
आप बता सकते हैं अमाउंट?
नहीं ठीक है तीस तीस हज़ार रुपये का गाना था।
अच्छा।
तो ठीक है उस समय हमारे लिए मायने रखता था बहुत।
हाँ हाँ।
अभी भी रखता है लेकिन मायने बहुत रखता था। तो फिर उस गाने का नाम था हंसते भारत की हमको तलाश।
हाँ। अच्छा, हंसते भारत की हमको तलाश।
हंसते भारत की हमको तलाश।
ओके।
तो उस पर हमने बड़ा काम किया बहुत सारी चीज़ें हुई उन्होंने भी बहुत खर्च कर दिया वो भी उत्साहित। एक तरीके से पहला ही गाना था शायद जहाँ तक मुझे लगता है और हमने साथ में किया और वो गाना रिलीज़ नहीं हुआ।
हम्म।
और हंसते भारत की तलाश तलाश 2020 में मुस्कुराएगा india बनता है। ये
और ये हंसते भारत की तलाश कौन से साल की बात है?
ये तेरह की बात है
2013, यानी सेवन इयर्स।
सेवन इयर्स। तो वो गाना हंसते भारत की तलाश जो है वो मुस्कुराएगा india बनता है और उससे विशाल भाई तो खैर बहुत नून थे उस समय लेकिन मेरी पहचान उससे बनी उस गाने से।
नहीं मतलब ऑब्वियसली वो जो पूरा का पूरा फेज था कोविड वाला, जहाँ पर पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था जो हो रहा था, वहाँ पे ये गाना आता है and we could see everyone singing this one song, मतलब राइट फ्रॉम विकी कौशल, मतलब everyone, the actor, the actresses of Bollywood, सब कोई गा रहे थे ये गाने, ये गाना।
हम्म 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 ये गाना आता है। correct करेक्ट। हाँ मतलब मैं हमेशा सोचता था कि आखिर मेरी मेरे गानों में हीरो कब आएंगे।
हाँ
मतलब <laughs> मैं मैं और भी फिल्में कर रहा था, कुछ फिल्में की थी वो रिलीज नहीं हो रहा है, कुछ कर रहा हूँ तो उसमें सब नए नए लोग हैं, नए लोग बुरे नहीं हैं लेकिन मुझे भी तो मन है ना कि मेरी फिल्म में कोई बड़ा हीरो हो, मेरे गाने में कोई हीरो हो, हीरोइन हो।
हाँ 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 हाँ। हम्म।
तो भगवान जी ने एक ही बार में बॉलीवुड के सारे सितारे मेरे दामन में डाल दिए।
<laughs> सबको डाल दिया। हाँ।
और इसमें बहुत बड़ा योगदान पूजा फिल्म्स जस्ट म्यूजिक का है और जैकी भगनानी सर का है। अभी अभी शादी हुई इनकी रकुल प्रीत से, बड़े अच्छे इंसान हैं।
जी जी जी।
और अक्षय सर का बहुत बड़ा योगदान है क्योंकि अक्षय सर और जैकी भगनानी जी ने मिल के प्रोड्यूस किया था उसको, और दिशा जो उसको सुपरवाइज कर रही थी, जस्ट म्यूजिक को हेड करती थी, उनका बड़ा योगदान है उसमें।
अच्छा।
तो वो हो गया पहला गाना जो है सिंगल, छः तारीख को मुस्कुराएगा india रिलीज हो गया और प्रधानमंत्री जी ने सात तारीख को ट्वीट कर दिया, इंस्टाग्राम पे डाल दिया, फेसबुक पे डाल दिया।
हाँ। हम्म। हम्म।
भारत के लगभग सभी दिग्गज लोगों ने शेयर कर दिया।
हम्म।
पंडित रविशंकर जी शेयर कर रहे हैं, श्री श्री रविशंकर जी शेयर कर रहे हैं, सीआरपीएफ के हेडक्वार्टर से शेयर हो रहा है, हमारी सेना भी शेयर कर रही है, पुलिस वाले लोग भी शेयर कर रहे हैं, आईएएस आईपीएस भी शेयर कर रहे हैं, बच्चे भी शेयर कर रहे हैं, रिक्शा वाला भी शेयर कर रहा है। तो मैं समझ ही नहीं पाया कि क्या हो रहा है, ये क्या हो गया, मतलब ये ये क्या है, मतलब ये इतनी बड़ी कृपा हुई है।
हाँ ये बताइए। हाँ।
और ऑब्वियसली विशाल भाई, हम दोनों साथ में ही थे लॉकडाउन में, हम साथ ही थे, ये बड़ी अच्छी बात थी, ये जादुई बात थी, हम साथ में थे।
ये
वैसे तो हम हमेशा साथ ही रहते हैं, लेकिन उस समय संजोग से अगर मैं कहीं और होता तो कहीं और फंस जाता, क्योंकि जो जहाँ था वहाँ था। हमारे टीम में उस समय स्टूडियो में कोई नहीं था, बस दो तीन लोग ही थे। एक सिंगर है हमारे गार्जियन जैसे हैं, निशान मुल्लर पाजी, जो चंडीगढ़ से हैं और बड़े अच्छे सिंगर हैं, उनके साथ भी कुछ जर्नी है बताऊंगा। और अक्षय त्रिपाठी जो जिन्होंने नहीं लगता लिखा है वो भी थे।
अच्छा।
तो और खाना बनाने वाले जो थे भैया वो bihar के ही हैं, उनको मैं ही लेके वहाँ गया।
हम्म। उनका क्या नाम है?
<laughs> विमल नाम है उनका, अब विमल भैया बहुत ज़बरदस्त आदमी है वो।
हेमंत भैया।
और
कोई एक मज़ेदार चीज़ बताइए उनके बारे में।
उनके बारे में उनकी हर बात ही मज़ेदार है।
हाँ।
मतलब हम लोग अक्सर बोलते हैं कि हम डाइट करेंगे,
<laughs> नहीं, जो कि कभी नहीं हो पाता।
और जैसे ही जैसे ही जैसे ही हम लोग दिन भर डाइट करते हैं, ऐसा नहीं है, रात में कुछ मन होता है कि कुछ खा ले, <laughs> मंचिंग कर ले, और जैसे ही हम खाएंगे तो वो कहेंगे वाह क्या डाइट।
हाँ। <laughs> हाँ ये हर इंसान की कहानी। चलिए हमने रात में आइसक्रीम मंगा ली।
तो हाँ, तो वो वाली बात है। और वो उनके हाथ में जादू है।
हाँ।
और शिवम है जो मतलब हाँ, घर को संभालता है, वो था, मज़ा आ रहा था।
हाँ।
तो कोविड में और इंटरव्यू पे इंटरव्यू चल रहा है, एसी काम नहीं कर रहा है, एसी बनाने वाला कोई नहीं है, गर्मी में फिर विशाल भाई गा रहे हैं, मैं रिकॉर्ड मुझे आता नहीं है, लेकिन उनके असिस्टेंट नहीं है वहाँ पे, तो फिर रिकॉर्ड बटन दबा रहा हूँ, कुछ कर रहा हूँ जितना हो सकता है।
हम्म
तो साथ में हुआ और धीरे धीरे बॉन्ड बनता गया बनता गया और खूबसूरत रिश्ता है हम लोग के बीच में।
हम्म। तो उस होटल में जो बैठे थे और उसके बाद फिर मुस्कुराएगा india, इस बीच में तो कई सारे आ, साल अपने साथ में बिताए होंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बहुत।
कई सारे गाने भी शायद।
अगर अगर हम बात करने इस टॉपिक पे आएंगे तो सात आठ घंटे तो केवल इस टॉपिक पे बात होगी, तो इसको जरा धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा बात करते हैं।
तो फिर सिर्फ यही बात है। हाँ। हाँ। राइट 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 राइट।
<laughs> जी
तो फिर आ, हमें बताइए आज के बारे में क्या कुछ हो रहा है?
बढ़िया। राम जी से मुलाकात, मतलब ऑब्वियसली सामने नहीं लेकिन उनको महसूस कर पाता हूँ, तो उनकी कृपा है।
हम्म। राम मंदिर बनने से पहले गाना लिख दिया था राम आएंगे अयोध्या, उसके लिए लिखा था या पहले से चल रहा था थॉट कि ऐसा कुछ लिखना है?
राम आए हैं अयोध्या, राम आए हैं अयोध्या, chhathi maiyya bulaye के बाद मुझे राम जी पे लिखना था।
अच्छा।
क्योंकि मैं एक अपने स्तर पे, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अपने स्तर पे कुछ एक माला पिरोने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे पहला गीत देश के नाम, मुस्कुराएगा india, जो एंथम था।
हम्म।
उसके बाद सेकंड एंथम है मेरा chhathi maiyya bulaye, जो bihar आया।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले भारत माँ को प्रणाम किया, फिर छठी मैया को प्रणाम किया, क्योंकि bihar है, अपनी मिट्टी, सारा देश अपना है, लेकिन वो जो वो जो वो कनेक्ट है।
हम्म। अपनी मिट्टी। हाँ, मतलब एक होता है, एक कनेक्ट है। हाँ, वो समझने वाली बात।
तो तो chhathi maiyya bulaye को नमन किया, छठी माँ माँ को, भगवान दीनानाथ को नमन किया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद राम, क्योंकि राम जी से सब सारे देश देश की आस्था जुड़ी है, सब सर्वाधिक आस्था जुड़ी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
राम इस देश के प्रतीक हैं मेरे हिसाब से।
हम्म।
राम हमारे लिए संविधान में है राम, जैसा मैं जानता हूं, आप जानते हैं।
Yes, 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 yes.
तो राम जी जो है वो दिखे कि लिखना है राम जी पे, वही प्रेरक हैं, वही प्रेरणा है, वही शब्द है। तो मैंने लिखना शुरू किया, मैंने पोस्ट किया था 8 जनवरी को, उस गाने को रिलीज, उस गाने के रिलीज से लगभग 9 महीना पहले, कि मैं राम जी पे लिखना चाहता हूँ। आप पोस्ट देख सकते हैं इंस्टाग्राम पे। मुझे याद है 7 जनवरी की रात में किया था, 8 जनवरी को मयूर भैया का बर्थडे था, मैं हिमाचल जा रहा था, उससे पहले मैंने वो रात में पोस्ट किया था।
आईडी बता दीजिए इंस्टाग्राम।
मी Kaushal Kishore, हाँ मी Kaushal Kishore, आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा वो।
मी Kaushal Kishore.
और फिर मैं बहुत सारे गाने मैंने लिखे हैं राम जी के ऊपर, बहुत सोच रहा था क्या लिखूं क्या लिखूं क्या लिखूं, कुछ लिखा भी बहुत खूबसूरत। फिर मैंने टीम को सुनाया, सबको सबको बहुत अच्छा भी लग रहा था, लेकिन वो, वो बात नहीं थी उसमें जो ram aayein ayodhya में है।
हम्म। अच्छा।
तो फिर एक बड़ी अच्छी घटना हुई, मैं बताना चाहूँगा उस घटना के बारे में। एक फिल्म आई खुदा हाफिज, अग्नि परीक्षा उसका सब टाइटल था, नीचे आता था, मतलब खुदा हाफिज के नीचे अग्नि परीक्षा लिखा हुआ।
हम्म। हम्म।
तो उसमें लिखा था कि इस बार जो है वो परीक्षा राम जी की है, मतलब कैरेक्टर वाइज।
ओके।
तो उसमें गाना है आजा वे।
हम्म।
तो फारूक सर जो डायरेक्टर उनके, फारूक सर माइंड ब्लोइंग आदमी है, मतलब बहुत कमाल के डायरेक्टर हैं, बहुत कमाल के इंसान हैं और बहुत रिस्पेक्टेड है। मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ उनके, सब रिस्पेक्ट करते हैं लेकिन मैं भी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी, मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं वो। तो विशाल भाई ने छठी मैया गाना सुनाया उनको, उनका भी कुछ कनेक्शन है bihar से, कुछ कनेक्शन है भागलपुर से, कुछ तो कनेक्शन है उनका।
अच्छा।
तो छठी मैया सुन के उनको बड़ा अच्छा लगा। तो देखिए आशीर्वाद कैसे आता है, छठी मैया से ही आया है वो।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि कौशल मुझे 2 लाइन चाहिए, कुछ कपलेट चाहिए जो मैं लास्ट में, तो विशाल भाई ने धुन बनाई, और विशाल भाई ने कहा कि कौशल ही लिखेगा और वो हाँ धुन क्या मैं सुना देता हूँ।
क्या धुन थी आपको याद है? हाँ।
तो फिर उसमें यह था कि जो किरदार है वो अपनी सीता को ढूंढ रहा है,
हाँ। हम्म।
अपनी सीता। तो फिर मैंने ये लाइन लिखी कि फिरत है राम जतन कर बन बन कैसे वियोग सहे, कैसे सिया से अपनी सिया से रघुवर दूर रहे आ जावे। तो वो बड़ा अच्छा मर्ज हो गया उसमें।
वाह। हम्म। क्या बात है।
तो ये जो इमोशन आया, इस इमोशन ने मुझे बहुत बहुत अच्छा महसूस कराया कि ये ये जो पैटर्न है, लिखा मैंने,
हम्म। हम्म।
लेकिन वो जो सोहबत थी विशाल भाई की, फारूक सर की, उसका बड़ा योगदान है उसमें। उसके बाद जब मैंने फिर अपने ट्रैक पे आया कि मुझे राम जी पे गाना लिखना है, तो बड़ा सहज हो गया था मेरे लिए, क्योंकि दो लाइनें लिखी थी, उसको प्यार बहुत मिल रहा था, बहुत प्यार मिल रहा था। तो मैंने सोचा कि क्यों ना पूरी रामायण का एक सार लिखने की कोशिश करूं, राम जी की कहानी लिखता। बड़ा अच्छा लगा मुझे लिख के दो लाइन, बहुत खुशी हुई। तो फिर मैंने लिखा उसको। लिखने में मुझे दस बारह दिन लगे होंगे, लेकिन ये जर्नी नौ महीने की है।
मतलब ठीक उतना ही वक्त जितना एक इंसान को लगता है दुनिया में।
हाँ, ये कह सकते हैं आप, ये भी एक बात है, सोचने का अपना तरीका है। लेकिन उसके बाद लिखा कि राम रूप लिए माँ कौशल्या की कोख में आए स्वयं नारायण, शुरू हुई लो रामायण।
वाह। एंड जो नौ मिनट कुछ सेकंड्स, बाईस सेकंड का ये जो गाना है उसमें पूरी रामायण आ जाती है।
नौ मिनट बाईस सेकंड
That's a fabulous thing to do. मतलब how did you like think यार ये मतलब नौ मिनट में हो जाता।
बस हो गया। मुझे लगता है कि भगवान राम जी की कृपा थी।
ऐसा भी नहीं लगता है कि वो छूट गया कहीं, या ऐसा भी नहीं लगता है तो इतनी लंबी कहानी इतनी छोटी में, मतलब समझ नहीं आता है, लेकिन वो पूरा फील, पूरा वाइब लेके आता है आपके सामने।
हाँ, वो फील है वो।
और जब दिए जलाओ, वो जो लाइन है मंगल गाओ राम आए हो, दैट्स मतलब हेवनली।
लेकिन आप देखिए ना कि ये कितनी बड़ी बात है कि विशाल भाई ने इस गाने को
हाँ, फिर से एक बार एक घंटे में,
एक घंटे में बनाया है, मेरे आंखों के सामने, मेरी आंखों के सामने बनाया, एक घंटे में बनाया।
एक घंटे में, ये अनबिलीवेबल है, this is unbelievable.
और कब बनाया है, और कब बनाया है? रिकॉर्डिंग है कल, कल रिकॉर्डिंग है। दो हमारे म्यूजिशियन सोफा सेट पे स्टूडियो में बैठे हैं सुबह चार बजे, वो तीन बजे से बैठे हैं। विशाल भाई अंदर रूम में है अपने, गौरव भी आए हुए हैं, गौरव वासवानी, फिर मैं बात करूंगा उनकी, वो दिव्य आदमी है।
हम्म हम्म
और मैंने लिखा हुआ है, मैंने हुक, मैंने क्लाइमेक्स नहीं लिखा है,
हम्म
क्लाइमेक्स है इसमें जो लास्ट पार्ट है।
हम्म हम्म हम्म।
समुद्र के सीने पे चल के राम आए हैं लंका, रावण का जो अहंकार था धू धू करके धन का, पुण्य पाप के बीच हुए महायुद्ध का ये परिणाम था, तीनों लोक में गूंजा जय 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 राम के नाम का, तीनों लोक में गूंजा जय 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 राम के नाम का। चरणों में आके बोले विभीषण, खत्म हुआ वनवास है भगवान, तार दो हमको बनके राजन।
ये बहुत प्यारा है।
तो भगवान कहते हैं कि सौंप दिया लो जाने दो हमको, लंका अब तुम्हारी कर्मभूमि, कितने बरस से राह तकत है हमरे लिए हमरी जन्मभूमि। तो सिर्फ चौदह बरस का वनवास उसमें नहीं है, उसमें ये जो पाँच सौ सालों का वनवास था उसका भी जिक्र है।
यस यस
तो वो पार्ट भी मैं बहुत कंफ्यूज था कि मैं विभीषण वाला जो एंगल है, विभीषण जी वाला, वो एंगल तो खैर गाने के बाद है, मेरे लिए गाना खत्म हो जाता है वहां पे जब तीनों लोक में गूंजा जय जय राम के नाम का। तो गाना जो है वो जय जय राम के नाम पे खत्म हो रहा है, इससे खूबसूरत बात नहीं हो सकती थी मेरे लिए। तो वो भी साढ़े तीन बजे मैंने लिखा है सुबह में, और चार बजे से विशाल भाई स्टूडियो में बैठने वाले हैं, उस समय तक मेरे पास क्लाइमेक्स नहीं है। और सब कुछ कैसे हुआ है, मतलब उन्होंने कैसे, मैं पढ़ता जा रहा हूँ वो बनाते जा रहे हैं। फिर वो जो पार्ट है काल वाला जो पार्ट है, तो उन्होंने बोला क्या दिखता है तुमको, वो हमेशा पूछते हैं मुझसे कि तुमको क्या दिखता है।
हाँ।
वो राइटर का परसेप्शन जानते हैं, जानना चाहते हैं, वो अच्छी बात है।
इमेजरी
तो मैंने बोला भाई मुझे रुद्र रूप दिख रहा है वहां पे कि काल जिसके हाथ से, हाँ हाथ से ही रचा बना है, उसको अपनी उंगलियों पे उंगलियों पे नचा रहा है। काल तूने ये क्या किया, माँ तूने क्या मांग लिया, पिता ने ही वनवास दिया, जनक नंदिनी जीवन संगनी का छल से हरण किया, उसी क्षण में रावण ने तय अपना मरण किया।
और उतना ही शानदार नोट्स इसके पीछे।
आ
काल को जैसे बोलना चाहिए ना, we could imagine that whole
ओहो ओहो ओहो,
काल तूने क्या किया ऐसे करके जो गाते हैं, उफ कमाल है यार ये तो मतलब।
मतलब मतलब ये एक्सपीरियंस जो है, ये जो अनुभव है ram aayein ayodhya का, ये मुझे कहीं और लेके चला गया जीवन में। मैं मुझे कहाँ ले गया, जो सुन के ऐसा महसूस होता है वो लिख के कैसा महसूस होता होगा।
हाँ। और फिर लिखा हुआ सुन के कैसा महसूस होता होगा।
और फिर वो बनता है वो प्रोसेस, और फिर
उनका क्या रिएक्शन था एक घंटे में रिकॉर्ड कर लेने के बाद? क्या बोलते हैं वो इस गाने के बारे में, क्या कहते हैं वो?
उनका कोई रिएक्शन नहीं होता है।
कभी तो कुछ बात, हाँ कभी तो कुछ।
भाई विशाल भाई विशाल भाई बहुत, विशाल भाई बोलते हैं कि धन्य हो गया मैं ये गाना बना के, ऐसा वो बोलते हैं, और जो कि सच है।
Hats off to Vishal sir, hats off.
मतलब VISHAL MISHRA को लोग नहीं जानते हैं अभी, तो उनकी प्रतिभा आसमान से आगे की प्रतिभा है। भगवान उनको ऐसे ब्लेस्ड रखे और बिल्कुल रखेंगे, लेकिन वो उनकी प्रतिभा भगवान ने उनको दे दिया है कुछ, वो दुनिया देखेगी।
जी
मैं तो पहले दिन से जानता हूँ, <laughs> वो तो मुझे यकीन है। और खैर
नहीं, हम लोग जब इंस्टाग्राम स्क्रॉल करते हैं, कई सारे रील्स आते हैं, there are lot of singers singing on that one studio mic. बहुत सारे लोग स्टूडियो में गाना गाते हैं, पोस्ट करते रहते हैं। जब भी विशाल सर का वीडियो ऐसे स्क्रॉल करते वक्त आता है, ज़्यादातर आता है क्योंकि हम ज़्यादा सर्च करते हैं उन्हें, क्योंकि उनके गाने ही इतने सुंदर, वो जो छोटे छोटे रील स्निपेट्स होते हैं वो ही इतने असरदार होते हैं। एवरी स्ट्रक्चर, मतलब जब वो गा रहे होते हैं तो माइक के साथ जो उनकी आवाज़ आती है, हम और मेरा एक फ्रेंड है शिव, तो हम दोनों जब भी साथ में बैठते हैं उसको स्क्रॉल करते रहते हैं, पॉज करके, और तीन चार बार सुनते थे उसको और सोचते थे कि यार क्या हो रहा है इसमें, ये मतलब गजब का अट्रैक्टिव।
देखिए, मैं मैं बताता हूँ इसके पीछे का रीज़न क्या है। किसी भी चीज़ को करने के लिए जो उसके पीछे की नीयत होती है वो उसका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है।
हम्म हम्म
ना वो शब्द इंपॉर्टेंट है, ना वो सुर इंपॉर्टेंट है, ना वो धुन इंपॉर्टेंट है, नीयत इंपॉर्टेंट है सर्वाधिक।
हम्म
उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है सो इंपॉर्टेंट। तो विशाल भाई ने जब गाना शुरू किया, कोविड की बात है, कोविड में उन्होंने ये कहा कि अरे कुछ तो लोगों के लिए करता हूँ, इंटरटेन करता हूँ लोगों को।
हम्म हम्म सॉरी
तो उन्होंने उन्होंने मैसेज किया, उन्होंने उन्होंने पोस्ट किया कि मैं हर दिन कुछ गा के डालूँगा आप सबके लिए। तो नीयत बहुत प्योर थी वो, इसलिए उसने जादुई इफेक्ट किया लोगों पे।
हम्म
अगर इसी चीज़ को इसलिए किया जाए कि मैं फेमस हो जाऊं, जो कि 90% लोग कर रहे हैं, वायरल हो जाऊं, तो वो कभी वो असर नहीं करेगा।
हम्म
वो पीछे का जो थॉट है, वो नीयत है कि अरे सारे लोग अभी बहुत बेचैन हैं। मुस्कुराएगा india लिखने के पहले मांझा रिलीज हुआ था विशाल भाई का गाना, और हम लोग कपिल शर्मा के शो पे गए थे। उस दिन मैंने, उस दिन कोई बात नहीं हुई थी कि मुस्कुराएगा india बनाना है या कोई ऐसा गाना बनाना है। मैंने विशाल भाई के का असिस्टेंट है, उसको बोला था मैंने कि मैं गाना लिखता हूँ, कुछ करते हैं यार, कुछ करते हैं, थोड़ा पॉजिटिविटी लाते हैं, कुछ तो करते हैं, दवा तो बना नहीं सकते हैं, वैक्सीन तो बना नहीं सकते हैं, गाना बनाते हैं।
हम्म
तो वो नीयत भी काम की मेरे लिए। नीयत हमेशा काम करती है, इसलिए लोग बोलते हैं कि जैसी नीयत होती है वैसा बरकत होता है।
और फिर एक के बाद एक गाने आते जाते हैं, आते जाते हैं। अभी तो मतलब पूरा सिलसिला चालू है। अभी योद्धा का एक गाना है।
कुछ नहीं है अभी, कुछ नहीं है
हाँ, मतलब ऑफ कोर्स आपके पास तो पूरा का पूरा फ्यूचर प्लान है।
मेरे पास नहीं, मैं विशाल भाई की बात कर रहा हूँ। <laughs> मतलब अभी स्टार्ट है हम लोग के लिए भी, मेरी, मेरा, मेरे लिए भी पहली सीढ़ी है ये।
जी जी।
ये बिल्कुल दूसरी भी नहीं है।
तो आप क्या हर वक्त लिखते रहते हैं? इतने सारे गाने आ जाते हैं तो मतलब क्या होता है, मतलब you are you writing every time?
मैं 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 हर एक सेकंड राइटिंग में रहता हूँ,
Every every where? जब कुछ नहीं कर रहे होते हैं तो क्या कर रहे होते हैं?
तो राइटिंग ही कर रहा होता हूँ।
मतलब पॉज तो लेते होंगे लाइफ में थोड़ा, जैसे मतलब रुक गए थोड़ा, आसमान वासमान देख लिया,
मतलब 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 सांस लेना और राइटिंग करना जिस दिन मेरे लिए दो हो जाएगा उस दिन राइटिंग छोड़ दूंगा मैं, उसी दिन छोड़ दूंगा। मेरे लिए दो नहीं है और ये सच में नहीं है, मेरे लिए दोनों एक है और हमेशा एक रहेगा। जिस दिन तक एक रहेगा उस दिन तक राइटिंग करूंगा। बहुत बहुत
ऐस, ऐसा फील होता है कि हम मतलब जैसे मैंने एक इंटरव्यू देखा, शाहरुख खान साहब का इंटरव्यू देख रहे थे, तो उसमें वो कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि हर एक फिल्म में मैं अपना एक हिस्सा छोड़ता जा रहा हूँ, and finally I don't know if I will be able to find myself और नॉट. तो हर एक गीत में अपना एक अंश तो आप भी छोड़ते जा रहे हैं, राइट? सो
अंश है ही वो, वो है क्या?
तो ऐसा कभी लगता है कि एक दिन क्या लिखेंगे <laughs> पता नहीं, क्योंकि
हर बार लगता है कि क्या आगे लिख पाऊंगा, नहीं लिख पाऊंगा। डर, डर नहीं, लेकिन उत्साह है कि आगे क्या भगवान देंगे।
हाँ।
उत्साह है, बहुत उत्साह है कि आगे क्या लिखूं। बहुत प्लान है मेरे पास राइटिंग के लिए।
हम्म।
मतलब मेरे, मुझे ऐसा लगता है कि आगे के दस साल लॉक्ड हैं मेरे, मेरे थॉट में। जैसे मैंने सोचा कि छठी मैया के बाद राम जी पे लिखना है, उसी तरीके से पता है कि राम जी के बाद और क्या लिख रहा हूँ, उनके बाद क्या लिखना है और क्या क्या लिखना है। एक सौ आठ गीतों का तो डिवोशनल प्लान किया हुआ है मैंने, एक सौ आठ, लाइक
एक सौ आठ ही क्यों, एक सौ नौ, एक सौ सात क्यों नहीं?
एक सौ आठ बहुत रीजन है। एक सौ आठ का, एक सौ आठ माला होती है ना, एक सौ आठ बार, एक सौ आठ मोतियों की माला होती है जो जपते हैं, तो वो एक सौ आठ है।
कोई एक जो अभी आ रहा है दिमाग। हाँ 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 जपते हैं जिसको।
तो उसमें से मैंने ग्यारह कर लिए हैं। और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि मैं किस कंपोजर के साथ कर रहा हूँ या कौन सा सिंगर वो गाने को गा रहे हैं, मुझे वो एक सौ आठ कंप्लीट करना है, वो कर रहा हूँ। वैसे ही मुझे पता है कि मुझे और जैसे भोजपुरी के लिए क्या करना है,
हाँ।
उन लोगों के लिए क्या करना है जिनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है।
जैसे
समाज के बहुत सारे वर्ग हैं। मैं, मैं अपने प्लान यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं करना चाहूँ, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे बात नहीं हो रही है।
ठीक है। हम्म
एक बता देता हूँ।
हम्म जो आपको लगता है कि एक्चुअली ज़रूरी है लोगों को जानना, इनफैक्ट
इनफैक्ट देखिए, एसिड अटैक पे गाना लिख रहा हूँ, फिल्में बनी हैं, गाने भी बने होंगे।
फिल्म में बनी है तो नया क्या है उसमें? मतलब
नया, नया ये है कि क्या रुक गया? जब तक नहीं रुकेगा तब तक प्रयास होना चाहिए। सब करे, कोई फिल्म बनाए, कोई कविता लिखे, कोई कहानी लिखे, कोई मंच से बोले, कोई मन में बोले, कोई प्रार्थना करे जाके मंदिर में। मेरे हाथ में कलम है, मैं लिखूंगा।
एक आदमी को तो रोक ही दूंगा,
हम्म।
ज़्यादा लोग फर्क नहीं डाल पाया तो किसी की तो जान बचाऊंगा अपने कलम से। पैसा कमाने के लिए थोड़ी लिख रहा हूँ, ना नाम कमाने के लिए लिख रहा हूँ। मोटिव है एक जो कंप्लीट करना है।
हम्म।
Chhathi Maiya Bulaaye, आप पूछिए प्रोड्यूसर से। जब पैसे की बात आई तो मैंने कहा कि मैं नहीं लूँगा। छठी मैया के लिए, छठी मैया के लिए लिख के पैसा लूँगा। कभी मयूर भैया को बुलाइए आप अपने पॉडकास्ट में, पूछिए उनसे। ram aayein ayodhya लिख के मैंने बोला कि मैं राम जी से पेमेंट लूँगा इसका, ये पैसा के लिए नहीं लिख रहा हूँ। तो जीवन चलाना है तो जो थोड़ी बहुत चीज़ें होंगी होंगी।
हम्म।
लोग अच्छे हैं, लोग चाहते हैं कि सब अच्छे से जिएं। मैं नहीं मांगूंगा फिर भी लोग दे देंगे मुझे, लेकिन इरादा वो नहीं है, मोटिव पैसा नहीं है, साइड में है। तो उस तरह की चीज़ें लिख रहा हूँ और यकीन मानिए कि मैं बहुत अच्छा लिखूंगा,
We all believe in it.
बहुत अच्छा लिखूंगा, क्योंकि लिखना ही अच्छा, वो अच्छा ही लिखना पड़ेगा, कोई रास्ता नहीं है। ऐसे टॉपिक्स पे
क्यों चुना एसिड अटैक?
सिर्फ एसिड अटैक नहीं चुना है, पूरी सीरीज है मेरे पास, सोशल ही है, बहुत सारी सीरीज है।
सोशल एंगल पे। अच्छा,
कुछ गाने ऐसे क्यों नहीं बनने चाहिए जो डिप्रेशन में लोगों को मदद करे। आज इतने केसेस बढ़ रहे हैं, इतना लोग डिप्रेस रहते हैं, बच्चे डिप्रेशन में आ जाते हैं। आज हम लोग स्कूल में गए थे, क्या बोल रहा था वो बच्चा, क्या उसको वो गीत नहीं चाहिए जो उसको उस डिप्रेशन से बाहर करे? बहुत सारे गीत हैं, लेकिन इस पे स्पेशल गाने बनने चाहिए। मैं चाहता हूँ जो सुन रहे हैं, अगर कोई आर्टिस्ट है तो वो बनाए गीत, मैं भी बनाऊंगा।
दो तीन चीज़ें उस समय की जिस वक्त आ, हर तरफ राम मंदिर का जिक्र था, सब इतने खुश, आ, हर परिवार में कहीं ना कहीं हर इंसान बेसिकली देश का कहीं ना कहीं खुश था।
हम्म
आ, तो उस वक्त की कुछ तस्वीरें आपने भी अपने इंस्टाग्राम पे लगाई थी, विच वी ऑल्सो, और हर तस्वीर कुछ ना कुछ बहुत कुछ कह रही थी।
हम्म
आ, उस समय के बारे में कुछ मेमोरीज अगर आप इस वक्त हमसे हम हमें बता पाए।
मेरे लिए उससे खूबसूरत दिन अब तक तो नहीं घटित हुआ था, जिस दिन राम जी अयोध्या आए।
हाँ, हाँ,
और मुझे लगता है कि करोड़ों लोगों के लिए ऐसा होगा, हम सब उनके बच्चे हैं।
हाँ,
बहुत ही इमोशनल दिन था वो बेसिकली। और जब भी मैं याद करता हूँ तो तब इमोशनल हो जाता हूँ, आप भी हो जाते होंगे। सारे देश में जो एक पॉजिटिविटी महसूस हुई मुझे, जहाँ जा रहा हूँ, जिधर जा रहा हूँ, तो ऐसा लगा कि कलयुग में, कलयुग का उद्धार हो गया मेरे लिए जब आगमन हुआ प्रभु का उस दिन। क्या चेहरा है, आहा। एक पंक्ति भी थी उस गीत में मेरे कि सामने स्वामी है जो दिल है करने दो, आज तुम रोको ना ये नैना बहने दो। तो मुझे लगता है कि सारे भारतवासी उस दिन वहीं थे। जरूरी नहीं है कि हम शरीर के साथ वहाँ हों, लेकिन हम सब वहीं थे। मैं भी वहीं था। कुछ बोल पाना असंभव है उस दिन के बारे में, लेकिन बहुत जल्दी उनके दर्शन करने जाऊंगा।
अरे वाह।
<laughs> बहुत जल्दी जाऊंगा।
धीरेन्द्र शास्त्री जी से आपकी मुलाकात हुई थी and we could see that photo on your Instagram as well.
वो
बहुत खुशनुमा माहौल था, मतलब ऐसा फोटो में देख के लग रहा था कि यार खुशी इसको कहते हैं। तो उसके बारे में if you want to share something.
अब बहुत ही जादुई दिन था वो भी, बहुत मैजिकल था। और मैं, विशाल भाई और एक दो और दोस्त हम लोग गए थे। मीरा रोड में उनका आगमन हुआ था और मनोज तिवारी भैया जो हैं वो हमारे साथ हम लोग को लेके गए थे।
हम्म हम्म
और फिर हम लोग मिले,
हाँ,
उनका निजी कक्ष था, उसमें मौका मिला, सौभाग्य मिला जाके दर्शन करने का। तो उन्होंने बड़ा प्यार दिया, मतलब ऐसे बोलना पता नहीं कितना सही है सबके सामने, बहुत ही पर्सनल है, लेकिन उन्होंने उन्होंने कहा कि बड़ा पुराना संबंध है इनसे, तो वो बात कैसे भूलूंगा मैं, मतलब। और उसके बाद उन्होंने ऐसे बुला के गले लगा लिया, ऐसे जोर से पकड़ लिया मुझे, तो बड़ा दुलार दिया। ram aayein ayodhya सुना उन्होंने, उनके आंखों में आंसू आ गए। तो राम जी की कृपा है, वो हनुमान जी के भक्त हैं, हम राम जी के भक्त हैं, हम सब पे उनको कृपा करनी ही पड़ेगी। <laughs> भक्तों पे तो कृपा करते ही हैं <laughs> भगवान।
बिल्कुल, यस,
तो राम जी की कृपा है तो उनकी भी कृपा है। एक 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 पंक्ति मैं हमेशा बोलता रहता हूँ कि जब मैं बोलता हूँ, मतलब मैंने सुना है और बहुत बहुत खूबसूरत पंक्ति है, सब सभी बोलते हैं जितने भी भक्त हैं राम जी के, कि जा पर कृपा राम के होई, ता पर कृपा करहीं सब कोई। तो उन्हीं की कृपा है तो सब करते हैं कृपा, उनकी कृपा नहीं होती तो कोई कृपा नहीं करता।
क्या बात है, what a beautiful thought to live with.
Correct.
अब uh, तो क्या Kaushal Kishore एक डिवोशनल राइटर है?
<laughs> मुझे लगता है कि मैं एक लेखक हूं जो हर गीत को डिवोशन के साथ लिखता है।
डिवोशनल राइटर होना मेरे लिए सम्मान की बात है, मेरे लिए गर्व की बात है, मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा एक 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 जिसको बोलते हैं ना कि जिस बात को मैं कलेजे से लगा के रख सकता हूँ कि कोई बोल रहा है कि तुम डिवोशनल राइटर हो तो, लेकिन मैं एक राइटर हूँ जो हर एक गीत को डिवोशन के साथ लिखता है, कम से कम लिखने की कोशिश करता है।
हम्म।
और आप मेरे बाकी भी गाने सुने
ऑब्वियसली।
तो आपको एहसास होगा कि मैं सच बोल रहा हूँ।
यस। शौक रखते हैं आप कुछ अजीब तरीके के शौक?
किस प्रकार?
जैसे मुझे सिर्फ रेड कलर का टूथब्रश चाहिए, या फिर मेरा जो रूम है उस रूम में एक पीली बत्ती या धीमी रोशनी हमेशा जलती रहनी चाहिए।
नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन मुझे लाल रंग से बहुत प्रेम है।
लाल रंग से प्रेम है।
या मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है।
Thank you so much.
<laughs> रेड कलर मुझे बहुत बचपन से, बचपन से।
हमें पता था अंदर से। We what we do is कि हम पहले ही समझ लेते हैं कि इंसान को क्या पसंद है, तो वही वही कलर हम यहाँ पे।
अच्छा। <laughs>
तो रेड क्यों?
रेड मतलब बचपन में अगर आपको मेरी माता जी से मिलने का मौका मिले तो वो आपको बताएंगी कि मैं बचपन में बोलता था कि मुझे लाल कार चाहिए, लाल कार, बचपन में <laughs> एकदम लाल।
हाँ, लाल कार, फरारी।
अच्छा, आप देखोगे तो जो जितनी कॉपी किताब पे आती है वो बुक, उसमें ज्यादातर रेड होता है, वो फरारी का जो आता है तो उसको देख के नहीं, मुझे लाल रंग से बहुत प्यार है।
हाँ हाँ, राइट।
कि मेरे नाना जी की जो बाइक थी Honda City hundred, Hero Honda City hundred, C D C D hundred था शायद, वो रेड कलर की थी।
हम्म। हाँ हाँ हाँ, सी डी हंड्रेड।
तो मतलब रेड कलर का एक था वो, और बहुत, और क्या खूबसूरत रंग है रेड।
आप चलाते थे बाइक?
बाइक मैं बहुत चलाया हूँ, लेकिन उस समय नहीं, लेकिन बाइक मैंने बहुत चलाया, अब नहीं चलाता हूँ।
हाँ हाँ।
अब कभी कभी मन करता है, अभी मन करता है कि कभी लद्दाख जाऊँ बाइक से, टाइम नहीं मिल रहा है।
अच्छा।
<laughs>
<laughs> अब प्रॉब्लम ये है कि बाइक को हाथ से चलाते हैं और आपको लिखते रहो।
अच्छा, टाइम नहीं मिल रहा है, साथ भी नहीं मिल रहा है किसी को।
अरे <laughs> अच्छा, तो साथ के बारे में क्योंकि if you have talked about, tell us about your relationship status.
<laughs> जो मैं जाऊँ। अरे अरे अरे
हम लोग uh, समझ सकते हैं कि आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है, आप हमेशा लिखते रहते हैं, बड़े बड़े डायरेक्टर्स एक्टर्स के बीच में रहते हैं, लेकिन इन सब के बीच में एक Kaushal Kishore की भी ज़िंदगी है।
बिल्कुल है,
इतनी मोहब्बत जो आप इंजेक्ट करते हैं गानों में, सो कुछ मोहब्बत तो आपके दिल में भी है। तो कोई है ज़िंदगी में, कोई है?
मोहब्बत मोहब्बत है।
relationship status क्या है Kaushal Kishore जी का?
होगी कोई सीता कहीं पे मेरी।
नहीं, ये आप हर समय ऐसे घुमा के ऐसे आप चुप नहीं करवा सकते दूसरे को।
नहीं, इसमें चुप कराने की कोई बात नहीं।
नहीं तो थोड़ा इलेबोरेट करें, थोड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड बताएं, what's your relationship status, are you single, are you committed?
देखिए, मुझे लगता है कि अगर दास के बारे में पूछना है, हाँ, तो स्वामी से पूछिए, वही सारे फैसले करते हैं मेरे।
दास के बारे में जी।
तो मेरे जो राम हैं वही जानते हैं कि मेरी सीता कहाँ है, उनकी सीता जो हमारी मैया है वो तो उनके साथ है, लेकिन हमारी सीता कौन है, कहाँ है।
अरे यार, हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, चलिए थोड़ा आज के ज़माने के हिसाब से कोई क्रश आपके?
क्रश नहीं है।
कभी किसी को देख के लगता है कि यार क्या बात है, बहुत खूबसूरत है ये, अगर हमारे साथ हो तो हम भी और खूबसूरत हो जाएं।
खूबसूरती मुझे उस तरह से प्रभावित नहीं करती है।
हाँ, कोई कि आपके हिसाब से जो खूबसूरती होती है वो वाली खूबसूरती
<laughs> मैं इसको थोड़ा पर्सनल रखना चाहूँगा।
पर्सनल रखना चाहेंगे आप? चलिए ठीक है, ओके।
बिल्कुल। कभी और बात करेंगे। मैं कोशिश करूंगा कि ऐसा दिन आए कि हम दोनों साथ बैठ के आपसे डिस्कस करें, वो जब भी मेरे साथ हो तो मैं जरूर <laughs> इस पॉडकास्ट में उनको लेके आऊंगा।
कितना नज़दीक है वो समय?
वही राम जाने, <laughs> राम के ऊपर है। मैं तो चाहता हूँ कि जल्दी वो दिन आए।
ऑलराइट, अब मुझे लगता है Kshitij was about to ask something.
इनसे जाना ऐसे कहते हैं ना कि गिटार <clears throat> जिनके पास होता है कॉलेज में लड़कियां बहुत इम्प्रेस होती है, तो डीएसएलआर जिनके पास होता है लड़कियां बहुत इम्प्रेस होती है।
हम्म
तो राइटर्स में भी एक खूबी है कि लड़कियों के इम्प्रेस बड़ा जल्दी कर लेते हैं। ऑल्दो ये राइटर्स की जो ब्रीड है बहुत ही पॉपुलर नहीं हो पाती इन इम्प्रेस करने वाले लड़कों में, बट ये बहुत इफेक्टिव होते हैं। तो आप अगर अपना कोई पर्सनल एक्सपीरियंस है वो ही बताइए, और as a writer how to impress a girl.
तो जैसा कि क्षितिज ने अभी मतलब बोला कि how do writers impress girls, tips in two और थ्री स्टेप्स।
देखिए, राइटर इम्प्रेस करने की कोशिश नहीं करता है, वो अपना दिल जो है अपनी पोइट्री में लिखता है और जो उससे कनेक्ट हो जाता है वो उससे इम्प्रेस हो जाता है। वो लड़का है वो लड़की है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म
लेकिन हाँ, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि लड़कियों की समझ जो है वो बहुत अच्छी होती है, इसलिए बहुत सारे लोग जो हैं वो प्रभावित होते हैं।
हम्म।
लेकिन इरादा ये नहीं होता है, कम से कम मेरा इरादा तो नहीं होता है। जी,
कोई एक इंसिडेंट शेयर कर सकते हैं आप? कोई जैसा क्षितिज वाज आस्किंग कि कभी कोई प्रभावित हो गया हो, someone was really impressed by your writing, या रोज होता है कोई इंस्टाग्राम डीएम्स आते हैं आपको,
बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, लेकिन बहुत सारे आते हैं,
हार्ट्स आते हैं, और क्या कुछ आता है? तो आप any incident that you would like to share?
कुछ नहीं आता। लेकिन
या कुछ तो होगा सर, मतलब ऐसे कैसे हो सकता है?
नहीं, मैं शुरुआती दिनों से ही जब मैं स्कूल में था तो मैं शायरी पढ़ के लोगों को, एक संगीत सभा होती थी हाँ स्कूल में, तो उसमें ना मैं सबको, मैं उसमें हेड बनता था और मैं सबको बुलाता था, मतलब मंच संचालन मेरे हाथ में था, तो मैं शायरी पढ़ के बुलाता था।
हम्म अच्छा, स्कूल में? अच्छा,
तो उन दिनों से ही इसका इम्पैक्ट जो है था, चालू था।
चालू था,
<laughs> लेकिन सीरियस नोट पे कभी भी बहुत ज़्यादा गंभीर नहीं हुआ मैं। हालांकि टेन प्लस टू में एक मोहतरमा थी जो शायरी लिखती थी और वो उन्होंने मुझे एक डायरी दी थी मेरे बर्थडे पे और उसमें चाबियाँ थीं दो।
हाँ, अच्छा, अच्छा।
तो एक चाबी उनके पास थी और एक मेरे पास थी। तो वो लिखती थी और मैं उसका रिप्लाई लिखता था।
अच्छा।
और ये पूरे साल भर चला। हमारे बीच में कोई आ, हम कोई रिलेशन में नहीं थे लेकिन हमारे बीच में राइटर वाला रिलेशन था एक और
हाँ। तो वो डायरी किसके पास रहती थी?
वो मेरे पास रहती थी चाबियाँ थी।
और उसमें दो चाबियां थी, तो आपने कुछ लिख दिया, उसके बाद क्या होता?
क्योंकि उसने मुझे गिफ्ट दिया था वो बर्थडे पे तो मेरे पास रहती थी।
ओके, उसके बाद
लेकिन मैं मैं उस पर कुछ लिखता था तो फिर वो उसका रिप्लाई लिखती थी या वो कुछ लिखती थी तो मैं उसका रिप्लाई लिखता था।
उसी एक डायरी में, वो डायरी है आपके पास?
हाँ उसी डायरी में। वो डायरी है मेरे पास।
अच्छा, तो वो फ्रेम है आपके पास।
वो डायरी याद हाँ वो मेमोरी के रूप में है। मैं बहुत respect करता हूँ।
The love still lives in your heart.
हाँ मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी। लेकिन हमारे बीच में कोई रिलेशन ऐसा डेवलप नहीं हुआ लेकिन मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ।
हम्म,
और <laughs> उसमें बहुत अजीब सी बात है मैं बहुत बचकानी बात है पता नहीं।
ठीक है, दो तीन शायरी हो जाए। अरे कुछ क्या बचकाना होता है, दिल तो बच्चा है जी।
दिल तो बच्चा है जी। उसने कुछ लिखा था कि तुम भी शायरी करो तुम्हारा भी नाम हो जाएगा।
हम्म।
शाम सड़े हुए टमाटर पड़ेंगे तो शाम की सब्ज़ी का इंतज़ाम हो जाएगा। <laughs> तो उसने कुछ ऐसा लिखा था बचकानी बात थी। फिर मैंने लिखा कि शुक्रिया हौसला अफजाई के लिए बिना सर्फ की धुलाई के लिए। तो मैंने उसी समय उसका रिप्लाई लिख के उसको दिया।
ओके,
तो ये बचकानी बातें चलती थी।
यहाँ से आप मतलब आप जिस तरीके से आजकल लिरिक्स लिख रहे हैं, मतलब रैपिडली एक गाने के बाद दूसरे गाने, यहाँ से शुरुआत हुई थी, है ना?
हाँ ये भी है ये भी था।
मतलब क्योंकि जल्दी आंसर देना पड़ता था।
पोएटिक रही है लाइफ मेरी। हाँ नहीं उसी समय मैंने रिप्लाई दिया था। ये तो फ़र्स्ट बार क्या हुआ था कि उसने लिख के एक डायरी मेरे पीछे दरअसल कॉपी पे ही उसने लिख के मेरे पीछे ऐसे दिया था।
हाँ हाँ, तो आपको तुरंत रिप्लाई वापस रिप्लाई करना होता होगा,
मैं जस्ट उसके पीछे बैठा था। तो तुरंत मैंने उसने सोचा नहीं होगा कि मैं इतनी जल्दी रिप्लाई दे दूँगा लेकिन मैंने रिप्लाई दिया।
और वो अभी काम आ रहा होगा because the producer और the director wants you to write something and you have to do it.
नहीं ऐसा मेरे साथ हुआ एक बार मैं एक ऐड लिख रहा था।
हाँ।
आ, कोई टायर कंपनी है।
हम्म।
आ, एक फ़िल्म कर रहा था उसके प्रोड्यूसर ने मुझे बुलाया और बोला कि आ, इसका ऐड लिखना है और ये वीडियो है।
हम्म। हम्म।
मेरा एक दोस्त है कमलेश मैं उसके बारे में बताना चाहूँगा बहुत ही मेरा डियर फ्रेंड है वो डायरेक्टर है।
हम्म। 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 हम्म।
वो वहीं पे था उस समय वो असिस्ट असिस्ट कर रहा था उनको। तो वो मतलब आप कभी उससे बात करेंगे तो वो बताएगा आपको। तो मैंने कहा कि ठीक है मैं लिख दूंगा कब तक लिखना है? जी आर एल टायर एक है जिसका ऐड था वो।
अच्छा।
तो और राना भाटिया उसके प्रोड्यूसर थे जो कि अभी गदर फ़िल्म आई है उसके एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं वो बहुत ही बड़े आदमी हैं वो भी।
गदर टू।
तो हाँ वो बहुत प्यार करते हैं मुझसे। तो उन्होंने कहा कि कितना टाइम चाहिए आपको लिखने के लिए? मैंने कहा कि दस मिनट चाहिए। तो कहा कि और ये दस मिनट आपको कब चाहिए? मैं कहा कि आप जब दे दीजिए। तो उन्होंने कहा अभी ले लीजिए।
अच्छा।
मैं बोला ठीक है। तो मैं नीचे गया और ठीक नौ मिनट में मैं वापस आया और मैंने वो ऐड उनको लिख के दे दिया और सभी लोगों ने क्लैपिंग करी सुन के कि इतना अच्छा लिखा है और लॉक हो गया।
हाँ।
तो वो एक स्पीड का एंगल रहा है मेरे लाइफ में। बाद में
लड़कियां कुछ ना कुछ सिखा जाती हैं आपको, आप बिलीव करते हैं इस बात पे?
लड़कियां बहुत बहुत ही जादुई होती हैं और वो आप पे जो असर कर सकती हैं उतना असर सिर्फ और सिर्फ राम, उससे ज़्यादा असर सिर्फ राम कर सकते हैं मेरे लिए, मुझ पर। मतलब लड़कियों का असर है, उनके ऊपर बहुत ब्लेसिंग होती है और इसलिए कहा जाता है कि आपके सफलता में या असफलता में भी लड़कियों का योगदान हो सकता है।
हम्म।
तो बहुत ही सम्मान के साथ उनके साथ आपको बिहेव करना चाहिए।
मेरे कई सारे दोस्त हैं, मतलब you love to write, even I love to write. तो आ, तो तो हम पूछना चाहते हैं आपसे, कुछ टिप्स आप दे सकते हैं, जैसे अगर कुछ ऐसा लिखे जैसा कि क्षितिज वाज इवन आस्किंग कि what are those trick and trips tips that you would like to give to those people who write and want to impress some some girl maybe.
पता है, मुझे लगता है कि इम्प्रेस करने के लिए कभी नहीं लिखना चाहिए।
Hmm.
मुझे लगता है कि लिखना चाहिए पूरी शिद्दत से, सच्चाई से। अगर वो सच्चाई है वहाँ पे तो लोग इम्प्रेस हो जाएंगे, नहीं तो नहीं होंगे। इम्प्रेस करने के लिए मैंने पहले ही बोला कि अगर नीयत ये है कि पॉपुलर हो जाऊं, कोई पसंद कर ले, कोई मर जाए मेरे पे, तो वो वहाँ वहीं पे प्रॉब्लम हो जाएगी।
Hmm. Hmm. सच में अगर फील करते हो उसको लिख देना, सच को फील।
सच में जो फील करते हैं, बेसिकली सच जो है ना, सच को जज नहीं किया जा सकता है।
हम्म। या
सच अच्छे और बुरे से ऊपर है। तो अगर आप सच लिख रहे हैं, सच बोल रहे हैं, तो आपको अच्छा या बुरा कोई नहीं बोल सकता है, वो सच है।
हाँ, राइट,
तो मैं इस फिलॉसफी पे भरोसा रखता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ कि मैं सच लिखूँ। अगर मुझे कुछ फील हो रहा है किसी के लिए तो वो सच, सच्चे दिल से अगर क्षितिज, अगर आप उसको सच्चे दिल से बता देंगे तो वो चाहे शायरी हो, चाहे वो टूटे हुए लफ्ज़ हो, चाहे आप कुछ नहीं बोलिए, आप चुप रह जाइए सच्चाई के साथ में, वो इम्प्रेस हो जाएगी
या गॉट it, right.
या इम्प्रेस हो जाएगा सामने वाला। <laughs>
हाँ, नहीं ये तो कुछ और ही लिखता है, मतलब ये तो आ, कमाल ही लिखता है। ये जो लिखता है उसको पढ़ के हम भी सोचते हैं कि अच्छा ऐसे भी लिखा जा सकता है। मतलब एक लाइन हमको याद नहीं आ रही है अभी वो line, but we'll discuss it later, लेकिन क्या कमाल लिखता है।
बिल्कुल, मुझे यकीन है। <laughs>
तो आ, ये आ, तो बातें हो गई, बट कुछ आपके फेवरेट लाइंस ज़रूर होंगे यार कि मतलब ये बोलने में कहीं किसी सभा में या फिर कहीं पे बैठे हुए हैं, किसी ग्रुप में बैठे हुए हैं, किसी मंडली में बैठे हुए हैं, and there would be some lines in your hearts which you would always love to recite.
मुझ, मुझे लगता है कि इसके लिए बहुत बड़े बड़े शायरों ने बहुत अच्छी अच्छी बात लिखी है।
Yes, हाँ हाँ
अहमद फराज साहब की राइटिंग है या जॉन एलिया साहब की राइटिंग है, वो लोग बहुत बड़े लोग हैं, या दिनकर साहब हैं, या फिर आ, कितने राइटर हैं, कितने राइटर हैं।
हाँ।
तो आप उन सभी लोगों में से चुन लीजिए, उनके पास क्या कीमती कीमती बात है, तो उनका इस्तेमाल करिए अगर आपके पास नहीं है, या उनसे प्रेरित होकर कुछ लिखिए। हम लोग तो उनके सामने बहुत बच्चे हैं, तो अभी उनका प्रयोग करना ज़्यादा ज़रूरी है मुझे लगता है।
तो अभी हम बात करते हैं one of the most recent projects जो आपने किया, और ये कमाल का गाना है, मतलब एनिमेटेड था पूरा ऊपर से नीचे, और Arijit Singh सर की आवाज़, छोड़ूंगा ना।
करेक्ट।
क्या तस्वीर है इस गाने को लेके आपके मन में?
और अरिजीत सिंह के साथ मैंने सबसे पहला काम किया था 2014 में, जब जीत दा है, जीत गांगुली सर, उन्होंने एक गाना बनाया था मेरा लिखा हुआ, और वो अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ।
अच्छा। अच्छा।
तो वो गाना अरिजीत भाई आए थे और उन्होंने गाया था, बड़ा अच्छा लगा था मुझे। सोचिए चौदह चौबीस चल रहा है, तो वो गाना रिलीज़ नहीं हुआ।
हम्म।
बड़ी बड़ा मलाल रहा मुझे इस बात का कि वो नहीं आ रहा है, वो नहीं आ रहा है। चूँकि अरिजीत सिंह ने उस समय तुम ही हो गाया था, तो एक बूम था, और आप चाहते हो कि आप ऐसे सिंगर लोग आपका गाना गाएं जो जिनको दुनिया पसंद कर रही है, जिनको दुनिया दिल में बसा रही है।
हम्म।
लेकिन वो जर्नी जो है वो 2024 में विशाल भाई को उन्होंने अरिजीत सिंह ने फ़ोन किया था, मैं साथ ही में बैठा हुआ था, भाई ने मेरा नंबर दिया उनको और विशाल भाई ने नंबर दिया, उनकी टीम से मुझे फ़ोन आया और ये सिचुएशन आया, एक वीडियो आया और हाँ जो आप वीडियो देख पा रहे हैं, तो मैंने गाना सुना।
अच्छा। ये वीडियो जो हम आप देख पा रहे हैं।
आप अगर स्कैनिंग देखेंगे तो बहुत ही बहुत आसान नहीं है, मतलब अरिजीत सिंह की धुन, आप बात ये नहीं है अरिजीत सिंह तो गाना गाते हैं, लेकिन धुन बहुत कम लोगों को मिली है उन उनकी लिखने के लिए।
हाँ, ये तो है। हाँ हाँ। हम्म।
तो मैं भी सौभाग्यशाली समझता हूँ कि मैं मुझे मिली और मैं लिख पाया। और जब मैंने भेजा फर्स्ट ड्राफ्ट, उसमें कुमार गौरव सिंह हैं जो हमारी टीम के बड़े ही इम्पोर्टेंट सदस्य हैं और मुझे बहुत प्यार है उनसे, तो उन्होंने उनके साथ बैठ के हमने स्कैनिंग जो है वो वो गा के, चूँकि वो सिंगर भी हैं, तो उन्होंने हेल्प की मेरी और हमने वो भेजा।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद वो भाई ने सुना, उनका कॉल आया मेरे पास और उन्होंने बोला कि कमाल लिखा है आपने, और तो एक एक संतुष्टि मिली, एक सुकून मिला कि अरिजीत सिंह जो आज के डेट में हिंदुस्तान नहीं, मुझे लगता है कि वर्ल्ड में टॉप क्लास के सिंगर हैं और उनके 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 गले में सरस्वती बैठती हैं, और वो अगर ये बात कह रहे हैं और इतना प्यार दे रहे हैं, फिर बाद में उन्होंने ट्वीट कर दिया उस चीज़ को।
नो डाउट, बिल्कुल जी। हाँ, there was this tweet about the gem of a writer you are.
या <laughs>
हाँ, ये ऐसा कुछ ट्वीट था उनका।
विशाल भाई के बारे में लिखते हुए फिर उन्होंने लिखा था।
राइट।
तो तो क्या बोलूँ मैं, ये तो ब्लेसिंग है। मैं तो इसको सीधे अपने भगवान से जोड़ देता हूँ कि राम जी की कृपा है मुझ पर, कि जा पर कृपा राम के हुई <laughs> था पर कृपा करे सब कोई, तो उन्होंने भी कृपा की मुझ पे। और वो जो लिखा उन्होंने वो बहुत ही इमोशनल करने वाला था। जब मैं रात में सोते समय एक बार सोच रहा था, आ, मेरे कमरे से चांद दिखता है रात में और तारे भी दिखते हैं बॉम्बे में, पेड़ दिखता है, बहुत ही खूबसूरत कमरा है मेरा।
हम्म।
तो वहाँ से मैं देखते हुए जब ये बात सोच रहा था तो मुझे सारे दिन याद आ रहे थे। पहली बार जब बॉम्बे आया था या पहली बार जब अरिजीत भाई ने गाना गाया था और फिर इंतज़ार और सब करते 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 तो एक सेटिस्फैक्शन मिला। बहुत खूबसूरत पल था मेरे लिए, है, मैं ज़िंदगी भर संजो के रखूँगा। और ये गीत मेरे लिए इसलिए ख़ास है क्योंकि अरिजीत भाई को ये इतना पसंद है।
एज अ राइटर आपको प्रेशर फील हुआ? मतलब अरिजीत सिंह का कॉल है, वो गाएंगे, एक्सपीरियंस तो इतना हो चुका था, छोड़ूंगा ना लिखते समय क्या?
नहीं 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 नहीं, प्रेशर फील नहीं हुआ मुझे, प्रेशर फील नहीं हुआ।
हाँ।
मुझे लगा कि मुझे अपना बेस्ट काम करना है। मैं अब प्रेशर फील नहीं करता हूँ।
हाँ।
मैं और भी कई दिग्गज लोगों के साथ काम कर रहा हूँ, मैं नाम नहीं ले पाऊंगा अभी, आ, <laughs> लेकिन अलाउड नहीं, मतलब जब तक वो चीज़ घट नहीं जाए तब तक आप उसको बोल के फिर आप नहीं, अच्छा नहीं है।
ये अलाउड नहीं होता क्या ना? राइट राइट राइट
तो आप लोग देखेंगे, सुनेंगे, आप लोगों को बहुत अच्छा फील होगा जब वो गाने आएंगे, जब उनके साथ कोलैबोरेशन आएगा तो। लेकिन हाँ, मैंने बहुत अच्छे अच्छे दिग्गज लोगों के साथ काम किया है, बहुत गुणी लोगों के साथ काम किया है, तो अब वो डर नहीं लगता है। और मैं डर के पीछे नहीं जाता हूँ, डर मुझे डर के डर मुझे लीड नहीं करता है, मुझे प्रेम लीड करता है, लव जो है वो मुझे लीड करता है, तो मुझे डर नहीं लगता है।
हम्म। हम्म।
और मैंने बहुत ही प्यार से गीत को लिखा और उस धुन में वो बात थी कि वो आपको उधर ले जा रही थी। फिर फिर आ, फिर गाना सुन के अनुराग साइकिया का फ़ोन आया, मेरे दोस्त हैं बड़े अच्छे, बड़े बड़े कंपोजर हैं, जाने आ, ऐसे क्यों उनका कितना बड़ा हिट हुआ, और उनका गाना एक टुकड़ा धूप बहुत अच्छा है, राघव चैतन्य ने जो गाया है, तो बड़ा अच्छा रिलेशन।
कुछ हाँ। अमेजिंग। अरे अरे राघव चैतन्य, यस यस यस।
उनका फ़ोन आया, बहुत प्यार दिया उन्होंने, इंस्टा पे भी डाला था। फिर गोल्डी सोहेल जो हैं, जो कंपोजर हैं, उनका भी मैसेज आया, बहुत सारे लोगों का मैसेज आया, खुशी होती है।
तीन चार लाइंस प्लीज आप गुनगुना दें अपने favourite lines from the song.
मेरी फेवरेट लाइन तो वो है कि हंस दे जरा तू मुस्कुरा, तेरी खुशी से ही खुश जैसे होता है दिल ये मेरा,
हाँ,
कि छोड़ूंगा ना तुझको कभी, तू जान लेना ये बात, कोई रहे या ना रहे मैं तो हरदम ही हूँ तेरे साथ।
ये लाइन भी बहुत सुंदर है।
हाँ, उस कहानी में था कि मम्मी पापा बर्थडे के दिन उसके जा रहे थे और वो जो डॉगी है वो आके बोलता है कि मैं तो हूँ तुम्हारे साथ, तो कोई रहे, <laughs> माँ रहे, पापा रहे, दोस्त ऐसे ही तो होते हैं।
हाँ हाँ राइट। हाँ,
दोस्त कैसे होते हैं? कोई नहीं होता तब भी होते हैं वो।
ये जब लाइन आती है ना कि वो थोड़ा गुनगुना सकते हैं क्या आप?
छोड़ूंगा ना तुझको कभी, तू जान लेना ये बात, कोई रहे या ना रहे, मैं तो हर दम ही हूँ तेरे साथ, हंस दे जरा तू मुस्कुरा, तेरी खुशी में ही खुश जैसे होता है दिल ये मेरा।
ऑफ, ये कमाल है, क्या बात है, उफ, क्या कमाल का, मतलब इस ट्यून, जब ये ट्यून मिली होगी इस वर्ड्स को वाह,
अद्भुत बात है, उनकी ट्यून पे लिखना एक जादुई बात है। और भी गाने आ रहे हैं,
नाइस। रहमान साहब के साथ आपको,
रहमान सर साहब के साथ भी गाना आएगा <laughs> आएगा वक्त वक्त।
अच्छा
मुझे याद है आज से छः सात साल पहले मुझे किसी ने कहा था कि मैं रहमान सर से आपको मिलाता हूँ, मैंने कहा था नहीं मैं अभी नहीं मिलूंगा उनसे, I am I am not ready.
तो मुझे पता है कि मैं तैयार होऊंगा, समय मुझे तैयार करेगा, वक्त तैयार करेगा और उस दिन जब उनके सामने जाऊंगा, मिला हूँ उनसे, लेकिन वैसे नहीं मिला हूँ, एक लेखक के तौर पे मिलूंगा, अच्छे से मिलूंगा और खूबसूरत गाना लिखूंगा उनके लिए।
जी। How was the first
मैं एक रिकॉर्डिंग में गया था, विशाल भाई के साथ गया था और भाई रिकॉर्ड कर रहे थे, सर वहाँ पे थे, तो बस एक मीटिंग हुई थी, मिलना हुआ था। कौन नहीं मिलना चाहेगा रहमान सर से, कौन नहीं मिलना चाहेगा।
हाँ।
तो उनको देख के बड़ा अच्छा लगा, सुकून मिला कि हमारे बीच में एक ऐसे लीजेंड हैं, एक ऐसे सुप्रीमली टैलेंटेड इंसान है। सचिन तेंदुलकर और ए आर रहमान मुझे एक जैसे लोग लगते
हाँ मेरा भी मतलब हमेशा बचपन से बचपन से तो, और मेरे साथ उसमें शाहरुख खान एडेड है, मतलब मेरे लिए वो हमेशा एडेड है उसमें, मतलब it was like seeing them together was like amazing.
हैं। हाँ, मुझे लगता है, हाँ, शाहरुख सर।
Mumbai के बारे में दो चीज़ें बताइए जो आपको बेहद पसंद है, मतलब which you do not find anywhere else.
Energy, Mumbai की एनर्जी कहीं नहीं है।
हम्म।
मतलब हर इंसान वहाँ पे बहुत फोकस्ड है, बहुत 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 तत्परता के साथ, बहुत ही बहुत प्रोफेशनल लोग हैं। प्रोफेशनल इन टर्म्स ये नहीं कि वो कट टू कट बात करते हैं, मतलब जो काम लेंगे उसको करेंगे, उसके प्रति सीरियस रहेंगे। लोग 24 घंटे भी काम करते हैं। मैं खुद कभी-कभी लगातार 2 दिन तक नहीं सोया हूँ या 3 दिन तक नहीं सोया हूँ। वो मुंबई की एनर्जी है।
और दूसरी चीज़?
दूसरी चीज़ कि वहाँ के लोग मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, ऑनेस्टी है वहाँ के लोगों में।
हम्म।
वहाँ के लोग में किसी का छीन लेने का, मुझे ऐसे लोग नहीं मिले वहाँ की जिनको मैं बुरा बोलूँ। अच्छे लोग हैं, लोग अच्छे हैं वहाँ पे, ईमानदार हैं।
और bihar के बारे में बताइए आप, patna के बारे में ऑनेस्टली, मतलब patna bihar के बारे में कुछ दो चीज़ें बताइए जो आपको लगता है कि यहाँ बेहतर हो रही हैं, अच्छी हो रही हैं अभी।
बेहतर, बहुत कुछ बेहतर हो रहा है धीरे धीरे। हम, मैं तो कला के बारे में ज़्यादा बात करूँगा।
हाँ।
कला के प्रति सम्मान थोड़ा सा बढ़ा है और लोग थोड़ा जागरूक हो रहे हैं।
दिए जलाओ मंगल गाओ ram aayein ayodhya.
मंगल
इस गाने में एक चीज़ जो नोटिस करने वाली है वो ये है कि राम जी दो तीन लाइंस बीच में आते हैं जो कि भोजपुरी में है और ये राम जी कह रहे हैं, तो ये कैसे और क्यों?
हाँ, मतलब मैं इससे ज़्यादा सम्मान क्या दूं भोजपुरी को।
हम्म।
आप मुझे बताइए कि राम जी जो वो पार्ट आता है कि कितने बरस से राह तकत है हमरे लिए हमरे जन्म,
हाँ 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 एग्जैक्टली।
तो मेरे लिए ये भोजपुरी को सम्मान है कि मेरे भगवान भी भोजपुरी में बोल रहे हैं।
हम्म।
बहुत लोगों ने पूछा मुझसे कि अरे अवधी में क्यों नहीं, अवधी तो बोलते ही थे, लेकिन माँ सीता भी हैं तो भोजपुरी का एंगल आ जाता है।
हम्म। हम्म।
चलिए कहने को सही, लेकिन आ जाता है। तो वो मेरा सम्मान था भोजपुरी के प्रति जो मैं महसूस करता हूँ, चूँकि मुझे बड़ा खराब लगता है जब मैं भोजपुरी की कभी-कभी दुर्दशा देखता हूँ।
हाँ। हम्म है, बिल्कुल है, क्योंकि वो
एक एक राइटर के तौर पे नहीं, एक बेटे के तौर पे, एक bihari के तौर पे, एक भोजपुरी भाषी होने के नाते मुझे बुरा लगता है कि जो भाषा इतनी मीठी है, जो मेरी दादी नानी बोलती हैं, माँ बोलती हैं, बुआ बोलती हैं, मामी बोलती हैं, आपकी भी घर पे बोलते होंगे, वो भाषा इतने गंदगी में कैसे चली गई, ये ऐसा पतन कैसे हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
मजाक मजाक उड़ाते हैं लोग भोजपुरी गाने लगा के। किसका मजाक उड़ता है वहाँ पे? हमारे, हमारा भी मजाक उड़ता है, हमारे लोगों का मजाक उड़ता है, हमारे प्रदेश का मजाक उड़ता है। ये मुझे बर्दाश्त नहीं। इसलिए छठी मैया जब लिखता हूँ तो भोजपुरी ऑब्वियसली आएगा उसमें। लेकिन राम जी के लिए मैंने ये सोचा था कि मैं तो भोजपुरी में ही लिखूंगा। अब राइटर के पास इतनी भगवान ने अथॉरिटी तो दी ही है कि वो तय कर सके, और बुरा नहीं लगता चूंकि अवधी के भी बहुत आसपास है वो। भोजपुरी के लिए बहुत सम्मान है और बहुत काम कर रहा हूँ मैं भोजपुरी के लिए। अभी मैं मैं तीन एल्बम कर रहा हूँ, नाम अभी नहीं बता पाऊँगा आपको, लेकिन बहुत जल्दी अनाउंस होगा और बहुत बड़े स्तर पे कर रहा हूँ।
हम्म। बड़े स्तर पे जब हम कहते हैं तो उसका
बड़े स्तर का मतलब होता है कि उसमें कोई प्रोग्राम म्यूजिक नहीं होगा, उसमें सभी लाइव म्यूजिक होंगे, उसमें जो भी आर्टिस्ट होंगे वो बहुत ही क्वालिटी के काम करने वाले लोग होंगे, उसमें जो आवाज़ देने वाले लोग होंगे वो भी मतलब कम से कम india के one of the best one of the best होंगे।
अच्छा।
bihar के भी जो लोग होंगे जो उसमें काम करेंगे वो भी पूरा दिल और हृदय, पूरा हृदय लगा के काम करेंगे।
जी। हम्म।
इमोशन, सच्चाई, यहाँ का कल्चर, यहाँ की मिट्टी, भोजपुरी भाषा के साथ जब हम लेके आएंगे तो वो भोजपुरी गाने हमारी माँ भी सुनेगी, आपकी माँ सुनेगी, चाची सुनेगी, तो सुन के अच्छा लगेगा, खुशी होगी।
बिल्कुल।
और लोगों को खैर समय आ गया है कि भोजपुरी का जो रियल स्वरूप है वो लोग को दिखाएं, जो कि chhathi maiyya bulaye में मैं बहुत ही आ, शायद प्राउडली कह सकता हूँ कि वहाँ पे सम्मान है भोजपुरी का।
एकदम एकदम साफ दिखता है कि ये है भोजपुरी।
महादेव जी, तो महादेव बुलाए में है,
हाँ, हाँ,
ram aayein ayodhya में है।
हाँ।
जब वो एक लाइन आती है कि भरहूँ मांग न करहूँ देरी, भरहूँ मांग न करहूँ देरी, तो वहाँ की जो औरतें हैं, जो लाइन है वहाँ पे कि
हम्म। हम्म।
जैसे विष्णु लक्ष्मी की जोड़ी, जैसे शिव के साथ में हो गौरी, वैसे ही मैं आज से हूँ तेरा, वैसे ही तू आज से है मेरी। तो वहाँ के सारी औरतें जो हैं, जो हमारे यहाँ प्रथा है, तो गाती हैं कि भरऊँ मांग ना करूँ देरी, देरी मत करिए मांग भरिए।
हम्म। हाँ हाँ।
तो वो भाषा ऊपर लेके आएंगे।
हाँ।
जो एल्बम कर रहा हूँ वो बहुत जल्दी अनाउंस करेंगे, आपको भी आके सुनाएंगे, bihar में प्रमोशन करेंगे बहुत ज़बरदस्त उसका, हर ज़िला में जाएंगे, हर गांव में जाएंगे, लोगों को सुनाएंगे और बताएंगे कि भोजपुरी भाषा क्या है।
बिल्कुल। हम्म।
मज़ा आएगा।
क्या इमेज आता है भोजपुरी सुन के दिमाग में? एक इमेज आता होगा।
माँ याद आती है
वाह। और आपके आंख में सीधे आंसू आ जाते हैं, मतलब सीरियसली मैं उतने देर से देख रहा हूँ कि हम जब बात करते हैं भाषा के बारे में, जब बात करते हैं मिट्टी के बारे में, आपके आंख में सीधे मतलब बिना किसी संकोच के ऐसे आंसू आ जाते हैं, ऐसे भर जाते हैं आपके आगे।
और कुछ याद नहीं आता। प्रेम है बहुत, प्रेम जो है वो इस सारे यूनिवर्स की सबसे बड़ी शक्ति है।
बहुत ज़्यादा।
मुझे लगता है कि भगवान भी शायद प्रेम में ही वास करते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि बैकुंठ भी प्रेम में है और कैलाश भी प्रेम में है। प्रेम सर्वोत्तम स्थिति है इंसान की। अगर, अगर आप ब्रह्मास्त्र भी चला देंगे प्रेम के ऊपर तो प्रेम को कुछ नहीं होगा, मुझे ऐसा लगता है। और सारे जो भी धर्म हैं, मुझे लगता है कि वो प्रेम के ही रास्ते पे चलने पे उस, उसकी मंजिल है या प्रेम ही मंजिल है, मुझे लगता है।
हम्म।
तो जिसने भी प्रेम को धारण किया है उसका नुकसान करना बड़ा मुश्किल काम है। उसको हरा नहीं सकता ना प्रेम को आप, क्योंकि वो जीतना नहीं चाहता है, वो जिताना चाहता है आपको। अगर मुझे आपसे प्रेम है तो आपकी खुशी में मेरी खुशी है। अगर आप मुझसे जीत भी जाएंगे तो मुझे दुख नहीं होगा। जैसे अगर बच्चा, एक बेटा जब पिता से जीत जाता है, आगे बढ़ जाता है, तो कहते हैं कि पिता को बहुत खुशी होती है।
हम्म।
क्यों खुशी होती है? भाई आगे बढ़ता है तो क्या होती है उतनी खुशी? ज़्यादातर एक टाइम के बाद हम लोग एक वर्ड यूज करते हैं, पटीदार। बहुत लोग, बहुत लोगों को होती होगी, ऐसा मैं सबके लिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन एक टाइम के बाद वो डिवीजन हो जाता है। और लेकिन बेटा आगे बढ़ता है तो क्यों खुशी होती है?
हम्म।
क्योंकि प्रेम है। प्रेम होना चाहिए बहुत ज़्यादा। प्रेम अगर आपको जानवर से है तो आप जानवर को कभी नहीं मारेंगे। आप क्या अपने पेट को मारते हैं? आपके घर में जो पेट है वो आपके लिए जानवर नहीं है, वो आपके लिए घर का सदस्य है, क्योंकि आप उससे प्रेम करते हैं।
हम्म।
लेकिन जीव हत्या हो रही है ना, उससे प्रेम नहीं है आपको। प्रेम हो जाएगा तो आप उसको नहीं खा पाएंगे। तो मुझे लगता है एक चीज़ जिसकी ज़रूरत सबसे अधिक है इस दुनिया को, वो सच में प्रेम की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा।
मुझे लगता है कि राम जी से जो प्रेम हनुमान जी को था वो उनकी सबसे बड़ी शक्ति थी।
राइट।
प्रेम बढ़ना चाहिए लोगों में, और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है, कोई भी ऐसी नकारात्मक चीज़ नहीं है जो प्रेम को कमज़ोर कर दे या हरा दे। अगर सच्चा प्रेम है तो अगर प्रहलाद को प्रेम है नारायण से, तो कितनी भी होलिका लेके उसको बैठ जाए अग्नि में, उसको कोई नहीं जला सकता।
वाह।
वो अग्नि में जाएगा और हंसते हुए अग्नि से आ जाएगा। प्रेम नहीं है तो बहुत दिक्कत। <laughs> बहुत सीरियस हो जा रहे हैं आप लोग।
Um, uh, uh, you always give an example जहाँ पे आप कहते हैं कि राम ने लंका यूं छोड़ दी।
हाँ।
uh, विभीषण का जो जिक्र भी हुआ है in fact the in the song, उसको can you please elaborate a little bit कि आप क्या कहना चाहते हैं कहने पर?
हाँ। हम्म।
मतलब
जब, जब विभीषण जी ने उनको बोला कि आप राजा बन जाइए, खत्म हुआ वनवास, भगवान तार दीजिए हमको राजा बन के सौंप, तो भगवान मेरे गीत में है, वैसे उनका किरदार ही वही है।
हाँ, हाँ,
उन्होंने कहा सौंप दिया लो जाने दो हमको, लंका अब तुम्हारी कर्मभूमि, कितने बरस से राह तकत है हमरे लिए हमारी जन्मभूमि। जन्मभूमि से प्रेम था बहुत। आ गए फिर
राइट।
तो उन्होंने सोने की लंका नहीं देखी ना, वो चाहते तो वहां पे कुछ कर लगा देते, कुछ ऐसा सेटिंग कर देते कि ठीक है तुम रहो और मुझे देते रहना कुछ, जो कि नॉर्मली राजा नॉर्मल लोग जो करते हैं, उन्होंने ये नहीं किया।
हम्म, हम्म,
और चूंकि वो, वो, वो प्रेम, प्रेम ही है, राम प्रेम है। मेरे, मेरी एक आईडी भी है, एक आईडी मैंने बनाई है अपने डिवोशनल चीज़ों के लिए, उसका नाम है प्रेम ही राम।
अच्छा, अच्छा,
तो मेरा जो भाव है, मैं कुछ क्लेम नहीं कर रहा हूँ, <laughs> मैंने जस्ट अपने भाव में, बच्चे के भाव में लिखा है।
हम्म,
तो राम प्रेम है। उन्होंने माँ से ऐसा प्रेम किया कि माँ ने वनवास दिया, लेकिन माँ को कभी कुछ बोला नहीं, उन्होंने शिकायत नहीं की। माँ की आज्ञा है पूरी की जाएगी। क्या हुआ? राजा राम, भगवान राम, कौन बड़ा? निकल गए वनवास, चले गए, लेकिन लंका गए तो लंका चरणों में आ गया।
बोले नहीं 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 चाहिए, आप लोग संभालिए, मैं चलता हूँ अपने जन्मभूमि। तो मेरे लिए राम और प्रेम दो बात नहीं है, एक ही बात। इसलिए मैं बहुत ज़्यादा उनसे महसूस करता हूँ जुड़ाव, और वो प्रेम ही है जो मुझे उस तरीके से जोड़ पाता है भगवान से।
और मैं हमेशा हर किसी से पूछता हूँ what is कुछ सुना दें हमें, मतलब it's time कि हम कुछ सुने आपकी तरफ से, कुछ लाइंस जो आपके अपने हो।
और मैंने एक पोइट्री लिखी है, मैं आपको सुनाता हूँ। बहुत ही करीब है मुझसे। दुनिया में बहुत कीमती मानते हैं लोग हीरा को। लोग मानते हैं कि हीरा, अरे हीरे जैसा, हीरे जैसा। मेरा मानना थोड़ा सा अलग है उनसे, तो मैं आपके सामने पेश करता हूँ कि उसने हीरे को चुना, उसने हीरे को चुना, मेरा दिल नायाब रखा रह गया। तो हुआ यूं कि मोतियों के आगे गुलाब रखा रह गया।
क्या बात है।
उसका मानना था कि वो हीरे से जेवर बनाएगा,
हम्म।
उसका मानना था वो हीरे से जेवर बनाएगा। गुलाब को कौन चुने, ये तो सूख जाएगा।
क्या बात है।
गुलाब को कौन चुने, ये तो सूख जाएगा। पर इसमें कोई बड़ी बात नहीं,
हम्म।
इसमें कोई बड़ी बात नहीं, अगर ये हार कल जीत बन जाए और ये गुलाब कल गीत बन जाए, गीत बन जाए।
वाह, क्या बात है।
तो लोग अक्सर गुलाब को छोड़ देते हैं और हीरा को चुन लेते हैं।
राइट। है।
तो एक दिन वो गुलाब गीत बनता है, और जब वो गीत बनता है तो फिर हजारों हीरा उसके सामने कुछ नहीं है। तो बहुत करीब है मेरे ये, मैं आपको सुना दिया।
और जो कुछ चल रहा होता है इसको सुनाते वक्त मन के भीतर वो
चल रहा होता है, सच है मेरा, सच है, ठुकराया गया हूँ मैं भी कभी गुलाब की तरह,
हम्म।
लेकिन कोई बात नहीं, उस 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 ठोकर से कुछ सीखा और कुछ लिखा।
हम्म। हम्म।
और खासकर ये ये पोइट्री के बाद मैंने जो गीत लिखा था, उस गीत का नाम है आज भी टू, तो वो आ रहा है।
वो आ रहा है,
तो जब वो आएगा तो आपको पता चलेगा कि उस गुलाब उस गुलाब में कैसी महक थी और वो गुलाब कैसा था।
क्या बात है। कई सारे ऐसे लोग हैं वो आर फॉन्ड ऑफ राइटिंग, कई ठोकरें खा रहे हैं कहीं ना कहीं।
जी।
पर लगे लगे हुए हैं। उनके लिए क्या मैसेजेस है? Who are following their dreams, not giving up, विश्वास है उनको कि यार कुछ तो कर लेंगे।
देखिए क्या होता है कि जब आपके हाथ में शक्ति है, आप एक फूल को तोड़ सकते हैं, एक पौधे को उखाड़ सकते हैं, एक पेड़ को काट सकते हैं, एक जंगल में आग लगा सकते हैं, लेकिन वसंत को आने से आप नहीं रोक सकते। तो वसंत आएगा तो फिर फूल भी खिलेंगे, पौधे भी हरे हो जाएंगे, जंगल भी घने हो जाएंगे। कौन रोकेगा? नदी को कोई रोक पाया है क्या? तो ठीक है, प्रयासरत हैं जो लोग, उनको सफलता मिलेगी। बहुत बड़े बड़े शायरों ने बहुत अच्छी अच्छी बात इस पे लिखी है मोटिवेट करने के लिए। <laughs> हम भी उसी से मोटिवेट हो जाते हैं और फिर लोगों को मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं जितना हो सके।
राइट,
एक पोइट्री है मेरी, दो लाइन की, मैं सुनाऊंगा आपको कि उसमें है कि ये कोई जादू नहीं है जो गीत मुझ में उतरते हैं,
हाँ प्लीज do. ये कोई जादू नहीं है जो गीत
ये कोई जादू नहीं है जो गीत मुझ में उतरते हैं, बदले में ऐसा होता है मेरे घाव नहीं भरते। और अब तो दर्द की उन बस्ती में घर है मेरा, अब तो दर्द की उस बस्ती में घर है मेरा, जिधर जाने से खुद खुदा भी डरते हैं।
क्या बात है,
तो
सो ब्यूटीफुल, ज़बरदस्त।
बस लिख रहा है जो महसूस हो रहा है, <laughs> लिखते जा रहे हैं, लिखते जा रहे
हाँ हाँ, मतलब ऐसी चीज़ें महसूस हो जा रही हैं, ये कमाल की बात है अपने आप में।
हैं। कृपा है सब प्रभु की मेरे।
अच्छा, एक सवाल है मेरा, आ, हाँ, क्या मैं आपके मोबाइल का वॉलपेपर देख सकता हूँ?
हाँ <laughs> देख सकते हैं, ऐसा कुछ हिडन वाला नहीं, आपको दिखा सकता हूँ। <laughs>
नहीं, मतलब वो इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि मोबाइल का वॉलपेपर जो होता है वो एक इंसान थोड़ा सा पर्सनलाइज्ड होता है, उससे ये भी पता चलता है कि आप जो है आप वो है या नहीं, आप कौन है basically.
हाँ, मेरे वॉलपेपर पे वही है जो मेरे दिल में है, मेरे नारायण।
राइट,
और एक ये है।
can you just show this to the camera? Beautiful.
Narayan है, उनके चरणों में मैं अपने आप को रखता हूँ।
जी
यही है, शक्ति देते हैं, इन्हीं की शक्ति से चल रहा है सब कुछ, इन्हीं की शक्ति से चल रहा है।
बिल्कुल। uh, जाते जाते any message that you would like to give?
Message बस एक ही है, जिसका नाम है प्यार, प्रेम। वही मैसेज है, सभी बोलते आए हैं, हम भी वही बोलेंगे, आगे भी वही लोग बोलें, वही अच्छा है। प्रेम बढ़े लोगों में, आपस में, एक दूसरे की खुशी में खुश हों, दुख में साथ दे, ये लाइफ केवल अपने लिए तो नहीं है, सबके लिए है। तो एक योगदान समाज में करना, एक परिवार में भी करना और देश के लिए करना, दुनिया के लिए करना और यूनिवर्स के लिए करना बहुत ज़रूरी है। तो हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि हम जितना अधिक से अधिक एक दूसरे के काम आ पाए, क्योंकि जो लोग परेशान हैं उनको हमारा साथ, उन, उनको हमारे साथ की ज़रूरत है, क्योंकि कल हम परेशान होंगे, हमें भी साथ की ज़रूरत होगी। तो हम अगर एक दूसरे के साथ मिल के रहेंगे तो ये दुनिया बहुत खूबसूरत हो जाएगी।
हम जहाँ काम करते हैं, आ, हमारा मंदिर है, आ, हर रोज़ खूब मेहनत कर रहे हैं हम।
जी बिल्कुल
So we are trying our best to like put out the best content out there on the internet. आप यहाँ पे हैं, so we just like to ask you about how how do you feel about Jaano Junction, and if you could please uh, tell the users to like, follow and subscribe.
जी। और Jaano Junction मेरे लिए मेरे भाइयों का बनाया हुआ एक, जैसा ये बता रहे हैं कि मंदिर है, और मैं इसी तरीके से मैं भी इस चीज़ को देखता हूँ। तो कृपया करके आप लोग Jaano Junction को सपोर्ट करिए, साथ दीजिए। शेयर तो हो ही जाएगा अगर साथ देने की आपके अंदर मनसा आएगी तो शेयर भी करिए, सब्सक्राइब भी करिए, दोस्तों से दोस्तों को भी बताइए, परिवार के लोगों को भी बताइए और बहुत सारा प्यार दीजिए। ये लोग अभी स्टार्ट कर रहे हैं लेकिन इनके अंदर एनर्जी है और बहुत खूबसूरत सोच है इनकी, और मैं भी इसी प्रेम की वजह से यहाँ बैठा हुआ हूँ जो Apoorw से या क्षितिज से या टीम के बाकी मेंबर से मिलता है, और ये लोग बहुत राइज करेंगे और मुझे पूरा यकीन है जिस तरह की पॉजिटिविटी है यहाँ पे। और आज पहला ही ये पॉडकास्ट है जो मेरे साथ हो रहा है, तो मैं बड़ा लकी महसूस कर रहा हूँ अपने आप, और बहुत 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 शुभकामनाएं।
Yes, we are lucky.
तो please like, subscribe and share करिए और बहुत सारा प्यार दीजिए। Thank you so much, और इतना टाइम देने के लिए, हम लोगों को सुनने के लिए
<laughs>
बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का। Thank you so much. Ram ji सबका भला करेंगे।
Ram ji सबका भला करेंगे।
Like, share and subscribe Jaano Junction.
Yes, thank you so much.
Thank you.